नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं maths में algebra, बीजगणित, और ये Part 2 वीडियो है। पार्ट 1 वीडियो में हमने क्या देखा था, तो हमने x plus one by x वाले क्वेश्चंस, यानी कि x plus one by x वाले फॉर्मूले के ऊपर जितने भी तमाम क्वेश्चन बनते हैं वो हमने कवर किया था पार्ट 1 वीडियो में। तो अब इस Part 2 वीडियो में मैं कुछ नए सवाल लूंगा, ठीक है। इस लेक्चर को स्टार्ट करने के पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। आपका यहां पर free of cost with best quality content के साथ प्रिपरेशन चल रहा है SSC, CGL एंड CHSL का, जिसमें कि आपके maths, इंग्लिश, रीजनिंग और जीएस के सारे टॉपिक्स जो है पूरी तरह से 100% कवर कराए जा रहे हैं और इसमें आपसे कोई भी शुल्क नहीं लिया गया है, चाहे वो लेक्चर के पीडीएफ की बात हो, चाहे हम आपको जो प्रैक्टिस शीट वीकली बेसिस पे 100 क्वेश्चंस का प्रोवाइड करा रहे हैं चाहे वो हो, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आपको हमसे कुछ डाउट है उसके लिए भी आप टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप जो डिस्कशन ग्रुप है उसमें भी जुड़ सकते हैं। तो वहां से, क्योंकि सारे फैकल्टीज उसमें जुड़े हुए हैं, आपसे अगर कोई भी डाउट है, चाहे वो लेक्चर से रिलेटेड हो, चाहे वो हमने जो आपको प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड कराया गया उससे अगर कुछ रिलेटेड डाउट है तो सारी चीजें आप वहां पूछ सकते हैं, सारे फैकल्टीज जुड़े, हम लोग उसमें उसको आंसर कर देंगे, ठीक है। तो अब इस लेक्चर को मैं स्टार्ट करता हूं, जिसमें कि मैं दो सवाल लूंगा पिछले वाले क्वेश्चन, मतलब कि पिछले वाले लेक्चर 1 में जो हमने कवर किया है उससे रिलेटेड दो सवाल लूंगा ताकि आपका एक रिवीजन के तौर पे हो जाए जो हमने पार्ट 1 वीडियो में सीखा है। अब उसके बाद फिर Part 2 वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस भी हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। यहां पर आपको सॉल्व करना है x square minus four x plus one equal to zero, यानी कि ये दिया हुआ है और आपको निकालना है x के घात 9 प्लस x के घात 7 minus one ninety four x to the power of five minus one ninety four x cube का वैल्यू क्या है, ये आपको निकालना है, ठीक है। देखिए अब यहां पर इसको देखकर लगता नहीं है कि x plus one by x के फॉर्मेट में है, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा गौर से देखें, यहां पर एक 194 नंबर दिख रहा है और 194 में प्लस टू करने से क्या आता है, 196 आता है, जो कि 14 का स्क्वायर है। तो कहीं ना कहीं वैल्यू जब आप x plus one by x के फॉर्मेट में लिख रहे थे तो स्क्वायर करने के बाद हम क्या कर रहे थे, प्लस टू या माइनस टू कर रहे थे, ये सारी चीजें आपको याद होगी। तो 194 तक अगर मुझे पहुंचना है तो कहीं ना कहीं x plus one by x वाले वैल्यू को स्क्वायर या क्यूब या उसका भी स्क्वायर करने के बाद हम हो सकता है यहां तक पहुंच सके। तो कोशिश करते हैं। देखिए अगर यहां पर x square plus minus four x plus one is equal to zero दिया है, अगर मैं इसको x plus one by x के फॉर्मेट में लाना चाहूं तो क्या करना होगा, आप सब कहेंगे x से डिवाइड करना होगा, ये हमने फर्स्ट वीडियो में देखा है। जैसे ही मैं इसको x से डिवाइड करूं तो यहां आ जाएगा x माइनस ये बन जाएगा 4 प्लस बन जाएगा one by x equal to zero, यही आएगा। मतलब देखिए x plus one by x का मान कितना हो गया, तो 4 हो गया, ठीक।
X plus one by x का मान क्या हो गया, तो चार हो गया। अगर x plus one by x चार है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि x square plus one by x square क्या होता है? X square plus one by x square का वैल्यू हो जाएगा चार का स्क्वायर माइनस टू, यानी कि चार का स्क्वायर होता है सोलह, माइनस टू करने पर इसका वैल्यू आ जाता है, ठीक है। तो ये सारी tricks हमने फर्स्ट वीडियो में देखा है। तो मतलब इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टीन। एक बार और यदि मुझे x के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार निकालना है तो इसका ट्रिक भी आप लोग जानते हैं। अब इस नंबर का स्क्वायर करके माइनस टू करना होगा। तो ये सारी चीजें फर्स्ट वीडियो में कवर हो चुका है। चौदह का स्क्वायर कितना, one ninety six minus two करोगे तो कितना आ गया, वन नाइनटी फोर आ गया। अब आप समझ पा रहे होंगे कि मैंने यहां पर इस तरीके से इसको क्यों किया है। अब 194 देखते साथ समझ में आता है कि ये जो 194 है इसके जगह पे मैं ये वैल्यू डाल सकता हूं। तो जहां जहां 194 दिख रहा है इसके जगह पे मैं क्या करूंगा, तो इसके जगह पर मैं x के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार, x to the power of four plus one by x to the power of four हम लिख लेंगे जहां जहां 194 दिख रहा है। तो हमारा जो है कैलकुलेशन काफी इजी हो जाएगा। ये हो जाएगा x के घात नौ माइनस यानी प्लस x के घात सात माइनस ऑफ 194 के जगह क्या लिखना है, तो हमें लिखना है यहाँ x के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार, और 194 के आगे क्या दिख रहा है आपको, x के घात पांच दिख रहा है, ठीक। माइनस में यहाँ पे 194 है तो फिर से x to the power of four plus one by x to the power four आएगा, और आगे आप देख रहे हैं तो क्या है, तो x का क्यूब है, यही है। अगर मैं इस ब्रैकेट को खोल के अंदर ले जाऊं तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ये x to the power of nine plus x to the power of seven, ठीक है, minus x to the power of four और x to the power five को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, x to the power of nine आएगा, और x to the power of five को x to the power of four से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, x आएगा, तो माइनस x यहां लिखेंगे हम, ठीक। ब्रैकेट क्योंकि ओपन होगा तो माइनस दोनों में मल्टीप्लाई होगा ना, माइनस है यहां पर x cube को यहां से दोनों में मल्टीप्लाई करोगे तो ये वाला जो है x के घात सेवन बन जाएगा, तो minus of x to the power of seven, और यहां पे माइनस में वन बाय एक्स आएगा क्योंकि ये x to the power of चार है, वहां x cube है, तो नीचे वन बाय एक्स आएगा क्योंकि नेगेटिव है तो यहां पर भी नेगेटिव आ जाएगा, ठीक। इसको सॉल्व करके बताइए कितना आएगा, x to the power of nine minus x to the power of nine cancel out हो गया, x to the power of seven minus x to the power of seven cancel out हो गया। माइनस को यदि मैं कॉमन निकालूं तो यहां x आएगा प्लस वन बाय एक्स हो जाएगा, और x plus one by x का वैल्यू हमने निकाल के रखा है कितना है, तो चार है, मतलब इसका उत्तर कितना हो गया, माइनस फोर हो गया, ठीक, माइनस फोर हो गया। तो ये जो फॉर्मेट है ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मेट है, ठीक। यहाँ पे कुछ चीजें मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखी है, लेकिन मैंने आपको कई बार बताया है ये सारी चीजें आप माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं। रिजल्ट्स को आप याद रखिए, एक बार फिर से हम रिजल्ट्स देख लेते हैं जो हमने पिछले वाले क्लास में कवर किया था। ये सारे फॉर्मूलेज हमने देखे थे और इस फॉर्मूले में हमने क्या किया था, हमने यहां पर डाल दिया था ए के जगह पे एक्स और बी के जगह पे वन बाय एक्स। तो हम कुछ रिजल्ट्स को यहां से नोट डाउन किए थे। फॉर एग्जाम्पल ये अगर a plus b x plus one by x का वैल्यू ए है तो x square plus one by x square a square minus two होता है। इसको बी ले लोगे तो एक्स के घात चार प्लस वन बाय एक्स के घात चार हो जाएगा बी स्क्वायर माइनस टू। ये सी है, एक्स के घात आठ minus plus one by x के घात आठ करोगे तो सी स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा। ये सारी चीजें हमने कवर किया। साथ ही साथ ये भी देखा था x minus one by x d है तो x square plus one by x square d square plus two होगा, ठीक है। इन्हीं सब चीजों को हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। चलिए एक सवाल और लेते हैं ताकि आपका अच्छा खासा रिवीजन हो जाए जो हमने पिछले वाले वीडियो में कवर किया है। अब बताइए भाई इस सवाल को कैसे सॉल्व करें।
इस सवाल को देखेंगे तो आपको x का मान दिया हुआ है। X का मान कितना है? तो x का मान है सात प्लस चार रूट तीन। डायरेक्टली इसको सॉल्व करने जाएंगे तो आप देखिए x के घात चार करना है आपको। X के घात चार का मतलब इसका पावर फोर निकालना। आपको x cube भी करना है, x square भी करना है, x को भी मल्टीप्लाई करना है, मतलब इतना ज्यादा कैलकुलेशन यहां पर आपको इस सवाल में दिया हुआ है। लेकिन यदि आपको x plus one by x वाला फॉर्मेट पता है तो आप थोड़ा अलग तरीके से सोचिए कि मैं यहां सिमेट्रिक करने की कोशिश करता हूं। X के घात चार तक ना करके हम इसको x square plus one by x square के फॉर्मेट में लाने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहां पर क्या करूंगा, ये जो एक्सप्रेशन दिख रहा है इसको ऊपर और नीचे दोनों एक्स स्क्वायर से हम क्या करेंगे, इसको बांट देंगे। दोनों को हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर से बांट देंगे। तो ये पहला वाला जो टर्म है ये बन जाएगा एक्स का स्क्वायर। क्या बन जाएगा, एक्स का स्क्वायर बन जाएगा, क्योंकि एक्स के घात चार है ना, इसको काटोगे एक्स स्क्वायर आएगा। प्लस ये बन जाएगा भाई थ्री एक्स, क्योंकि एक्स स्क्वायर से कटेगा। यहां तो कुछ बचेगा ही नहीं क्योंकि पांच एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर पूरी तरह से काट देगा। यहां एक्स था, अब ये कम है तो तीन बटा एक्स आएगा और लास्ट में वन बाय एक्स स्क्वायर आएगा, करेक्ट, यही है। डिवाइडेड बाय नीचे देखोगे तो x square plus one by x square आ रहा है। यहां तक आप लोग मेरी बात से सहमत है। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं। रीअरेंज करने का मतलब आप देखिए x square plus one by x square जो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म है उसको मैं एक साथ लिख लेता हूं। थ्री एक्स और थ्री बाय एक्स है, इसमें से थ्री कॉमन निकाल के मैं एक साथ लिख लेता हूं। तो देखिए ये जो टर्म है इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि ये वाला हो जाएगा वन बाय एक्स स्क्वायर और थ्री वाले टर्म्स में मैं थ्री कॉमन निकाल लूं तो यहां पर x plus one by x आएगा, करेक्ट, और प्लस का फाइव आएगा। मतलब देखिए हमारा काम इतना आसान है कि आप बस x plus one by x निकाल लीजिए एक बार तो आपका काम आसान हो जाएगा। X plus one by x है क्या, इसको समझ लेते हैं पहले। हमें क्या दिया है, x का मान दिया हुआ है, x का मान है सात प्लस रूट तीन, four root three, sorry seven plus four root three, seven plus four root three दिया हुआ है। वन बाय एक्स का वैल्यू क्या होगा, तो वन बाय एक्स का वैल्यू हो जाएगा one by seven plus four root three. अब देखिए सर्ड्स एंड इंडाइसेस में कुछ चीजें जो हम पढ़ चुके हैं उसको यहां पर यूज करना पड़ेगा। Algebra, surds, indices, number system, इन तीनों को मिलाकर बहुत बेहतरीन बेहतरीन सवाल बनते हैं। और देखिए यहां पर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैं algebra का और सर्ड्स इंडाइसेस का यूज करूंगा। जब भी हम मैंने कहा था कि नीचे इस तरह का एक्सप्रेशन आ जाए तो आप उसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, आप उस, आपको क्या करना पड़ता है, रैशनलाइजेशन करना पड़ता है, यानी परमीयकरण करना होगा। सात माइनस चार रूट तीन और सात माइनस चार रूट तीन, इन दोनों से ऊपर नीचे हमें क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा। सेवन का स्क्वायर माइनस चार रूट तीन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर क्या होता है फोर्टी नाइन, माइनस चार रूट तीन का स्क्वायर होता है सोलह इंटू तीन यानी अड़तालीस, फोर्टी एट, करेक्ट। मतलब डिनोमिनेटर में a plus b into a minus b है कि नहीं, a plus b into a minus b, तो फोर्टी नाइन हो जाएगा, इसका स्क्वायर हो गया फोर्टी एट, यानी कुल मिला के फोर्टी नाइन माइनस फोर्टी एट करने पर डिनोमिनेटर बन गया वन, मतलब यहां पर जो हर है ये बन गया वन। तो ऊपर न्यूमरेटर में कितना बचा, न्यूमरेटर में इतना ही बचा, मतलब वन बाय एक्स का मान क्या है, तो सेवन माइनस फोर रूट तीन।
अब सवाल को देखिए कितना आसान है। आपको यहाँ x plus one by x चाहिए और x square plus one by x square. तो अगर मैं दोनों को जोड़ दूं तो क्या आएगा, x plus one by x का मान आएगा कि नहीं आएगा। और आप देख पा रहे हैं चार रूट तीन है, माइनस चार रूट तीन है, दोनों कट जाएंगे, सात प्लस सात होता है चौदह, तो ये बन गया चौदह, ठीक। X square plus one by x square क्या होगा, तो अभी अभी निकाला था, चौदह का स्क्वायर माइनस दो करोगे तो वन नाइनटी फोर आ जाएगा, ठीक। चलिए बस सवाल खत्म है, इसमें वैल्यूज डाल दीजिए। ये आपका वन नाइनटी फोर है, ठीक, प्लस यहाँ थ्री इंटू चौदह करोगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा फोर्टी टू, ठीक, प्लस का पांच और डिवाइडेड बाय नीचे क्या है तो यहाँ वन नाइनटी फोर है फिर से, ठीक। इसको जोड़ लेते हैं, जैसे आप पांच जोड़ोगे तो वन नाइनटी नाइन है, इसको जोड़ोगे तो फोर्टी वन आएगा, यानी टू फोर्टी वन वैल्यू आ गया ऊपर, और नीचे क्या आया तो वन नाइनटी फोर आया, ठीक। क्या ये वैल्यू किसी से कटेगा, या two forty one divided by one ninety four है यहाँ पर ऑप्शन में, ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, A is the correct answer, ठीक। तो कई सवाल ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली देखने पर लगता नहीं है कि x plus one by x वाले फॉर्मेट में, लेकिन हमने जो चीजें सीखी है पार्ट वन वीडियो में उसको अप्लाई करके आप ये जो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस है इसमें, इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं अगर आपको x plus one by x वाला फॉर्मेट पता है। बहुत सारी चीजें मैंने यहाँ पर भी आपको समझाने के लिए लिखा है, लेकिन जैसे जैसे आपके प्रैक्टिस में ये चीजें आने लगेगी कुछ चीजों को आप माइंड में कैलकुलेशन कर पाएंगे, ठीक है। चलिए अब मैं आता हूं इस वीडियो में, यानी कि इस वीडियो के नए जो टाइप ऑफ क्वेश्चन है उसको हम देखेंगे, फॉर्मूला बेस्ड। जो फॉर्मूलाज हमने देखे थे उसी से स्टार्ट करते हैं, फिर कुछ नए फॉर्मूलाज भी मुझे आपको बताने हैं इस वीडियो में, वो भी कवर करेंगे। देखिए x plus one by x का मान दिया हुआ है वन और इसका मान दिया हुआ है कि इसका वैल्यू बारह है, तो आपको x के घात चार प्लस y के घात चार का मान निकालना है। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा तो इसका स्क्वायर कर लीजिए, डायरेक्ट डायरेक्ट स्क्वायर कर लीजिए। x प्लस वाई का स्क्वायर बराबर वन का स्क्वायर होगा। अब x प्लस वाई का स्क्वायर आप लोग जानते हैं क्या होता है, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर दोनों तरफ स्क्वायर कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा x square plus y square plus two x y, ठीक, इक्वल टू वन, यही आ रहा है। अब देखिए मुझे चाहिए भाई x के घात चार प्लस y के घात चार, यही मान चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, इस टू एक्स वाई को दूसरे तरफ भेज देते हैं, टू एक्स वाई को दूसरे तरफ भेज देते हैं, तो ये बन जाएगा is equal to one minus two x y, correct. अब यहां से एक बार और इसका स्क्वायर कर लेते हैं। एक बार और स्क्वायर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें x के घात चार चाहिए और y के घात चार चाहिए। तो जैसे ही मैं इसका स्क्वायर एक बार और करूं तो बन जाएगा x के घात चार जो हमें वैल्यू चाहिए, y के घात चार प्लस यहां से आएगा two x square y square, ठीक है, ये बन जाएगा one plus four x square y square और माइनस का फोर एक्स वाई, ठीक। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं होगा क्योंकि मैंने बस यहां पर a plus b whole square का फॉर्मूला लगाया है जो कि होता है a square plus b square plus two a b. ये सारी चीजें हमने फिर से फर्स्ट वीडियो में कवर किया था, ठीक है। चलिए अब यहां से देखिए, इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो two x square y square यहां से कट जाएगा इससे चार से, तो ये बन जाएगा कितना, तो बन जाएगा टू, क्योंकि माइनस हो रहा है, ठीक। अब समझिए यहां पर वैल्यू निकाले तो कैसे निकाले। मुझे यहां दिखाई दे रहा है वन प्लस, अगर मैं इसमें से टू एक्स वाई को कॉमन निकालूं तो इधर बचेगा भाई एक्स वाई और यहां बचेगा माइनस का टू। अब आप इस एक्सप्रेशन को थोड़ा गौर से देखिए, इस एक्सप्रेशन को क्या हमें क्वेश्चन में इसका वैल्यू दिया है? X y into x y minus two का वैल्यू दिया है, x y into x y minus two का वैल्यू बारह है। मतलब इस वैल्यू, इस इस वाले एक्सप्रेशन के जगह मैं क्या लिख सकता हूं, one plus two multiplied by बारह लिख सकता हूं। दो मल्टीप्लाइड बाय बारह करोगे चौबीस आएगा, चौबीस प्लस एक पच्चीस हो गया उत्तर, ट्वेंटी फाइव। क्लियर? पच्चीस इस सवाल का सही उत्तर है। डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बातें? ठीक है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। बस हम यहां पर दो बार स्क्वायर कर रहे हैं, पहली बार और दूसरी बार, और यहां से हमारा जो है उत्तर आ जा रहा है, क्योंकि हमें जो वैल्यू निकालना था x के घात चार प्लस y के घात चार निकालना था, हमें x प्लस y का मान हमें बस दिया हुआ था सवाल में। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, ए क्यूब बराबर है 117 प्लस बी क्यूब, ए बराबर है तीन प्लस बी, आपको निकालना है ए प्लस बी का मान। ठीक है, अब देखिए ए प्लस बी का मान कैसे निकाला जाए, ए क्यूब और बी क्यूब, इसका मतलब a cube minus b cube का मान क्या है, 117 है कि नहीं। आपको दिया क्या है यहां से, आपको दिया है ए माइनस बी का मान जो है ये कितना है, तीन है। ठीक, ए प्लस बी निकालना है तो ए प्लस बी निकालने का तरीका क्या है, हम जानते हैं ए प्लस बी बराबर होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस का चार ए बी और इसका स्क्वायर रूट लेना होता है। ठीक, यही हमने सीखा था पिछले वाले वीडियो में। एक्चुअली ए प्लस बी का स्क्वायर जो होता है वो a minus b whole square plus four a b होता है, और मैंने यहां पर क्या किया, स्क्वायर रूट को दूसरे तरफ भेज दिया। अब देखिए हमारे पास जो वैल्यू है ए माइनस बी का तो वैल्यू है, लेकिन मेरे पास क्या नहीं है, मेरे पास ए बी नहीं है। अगर ए बी मिल जाए तो हमारा जो है काम आसान हो जाएगा। तो आइए कोशिश करते हैं। यहां देखिए इसको, अगर मैं यहां से इसका फॉर्मूला लगाऊं a cube minus b cube का, तो फॉर्मूला होता है a minus b into a square, ठीक है, plus a b plus a b plus b square, यही होता है। ठीक है, और इसका वैल्यू कितना है, 117 दिया हुआ है। अब इस तीन को हम यहां पर इसके जगह पे तीन लिख सकते हैं क्योंकि ए माइनस बी है। तीन जो है इसको काट देगा 39 टाइम्स, कितने बार काट देगा, 39 टाइम्स। मतलब a square plus a b plus b square का वैल्यू तो हमारे पास दिया हुआ है जो कि 39 है। अब साथ में यदि आपको दिया हुआ है ए माइनस बी का वैल्यू, अगर ए माइनस बी का वैल्यू है तो अगर मैं इसे स्क्वायर कर लूं, यानी ए माइनस बी को स्क्वायर कर लूं तो आ जाएगा a square minus two a b plus b square का मान जो कि हो जाएगा नाइन। ठीक है, मैंने क्या किया, ये सेकंड वाला इक्वेशन समझ में आया आपको, ये क्या है, मैंने इसका स्क्वायर कर दिया। अब दोनों का अंतर ले लेते हैं, दोनों का अंतर लेंगे तो वैल्यू आ जाएगा ए बी का। दोनों का अंतर ले लीजिए फटाफट, यहां से दोनों का अंतर लेंगे तो ए स्क्वायर ए स्क्वायर कट गया, बी स्क्वायर बी स्क्वायर कट गया, थर्टी नाइन माइनस नौ करोगे तो यहां तीस आएगा, और ये ए बी माइनस का माइनस ए बी करोगे तो प्लस हो जाएगा, तो थ्री ए बी हो गया। मतलब ए बी का मान है हमारे पास दस, ए बी का मान दस है। अब देखिए ए प्लस बी निकालना कौन सी बड़ी बात है, ए माइनस बी जो है, ए माइनस बी का मान था तीन, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, प्लस चार into A B, A B का मान हमने निकाल लिया दस, तो ये हो जाएगा चालीस, इसका स्क्वायर रूट निकालना है तो यहाँ पर फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट है, तो ये प्लस और माइनस फोर्टी नाइन नहीं, प्लस और माइनस सात आएगा बाहर, ठीक है। इसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो प्लस और माइनस सात आएगा। Actually A plus B whole square बराबर इतना होता है, तो प्लस सात या माइनस सात दोनों में से कोई एक वैल्यू हो सकता है ए प्लस बी का, ठीक है। तो एक बार चलिए आइए देखते हैं हमने कौन से कौन से फॉर्मूलेस को यूज किया जो हमने पिछले वीडियो में कवर करके रखा था, ठीक है। चलिए तो देखिए स्टार्टिंग में मैंने आपको बता के रखा है, ये सारी फॉर्मूलेज हमने पिछले वीडियो में कवर किया कि अगर a plus B whole square चाहिए तो a minus B का square plus four A B, ठीक है, जो कि हमने इससे रीअरेंज किया था। मैंने आपको ये सिखा बताया था यहां पर कि अगर हमें इन दोनों का यानी पहले और दूसरे का डिफरेंस लेना है तो a minus B का स्क्वायर, a plus B का square minus A minus B का स्क्वायर फोर ए बी होता है। फिर इसी को हमने रीअरेंज करके दो तरीके से एक्सप्रेस किया था कि अगर a minus B दिया है, a plus B find करना है तो a minus B का square plus four A B करना होता है और वो इसका स्क्वायर होता है। साथ में हमने देखा था a plus B का स्क्वायर दिया हुआ है, यानी a plus B दिया, a minus B निकालना है तो a plus B का whole square minus four A B करने पर a minus B का होल स्क्वायर निकल के आता है। क्लियर है यहां तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है x बराबर है, x बराबर है टू माइनस पी, आपको निकालना है x cube plus six x p plus p cube. तो इसका मान निकालने के पहले आप इसको देखिए, एक इक्वेशन, एक इक्वेशन है और दो वेरिएबल, एक इक्वेशन और दो वेरिएबल जब भी है तो देखिए नंबर ऑफ इक्वेशन, ठीक है, नंबर ऑफ इक्वेशन, एक चीज आप यहां पर नोट करके रखिए, नंबर ऑफ इक्वेशन अगर एम नंबर ऑफ इक्वेशन दिया है और number of variable, number of variable अगर एन दिया हुआ है, ठीक, जब भी सवाल में, किसी भी सवाल में इक्वेशन का मतलब देखिए ये इक्वेशन है, एक बार इक्वल टू लगा है तो ये एक इक्वेशन आपको दिया है। वेरिएबल कितने हैं तो भाई ये एक वेरिएबल है, x एक वेरिएबल है, p एक वेरिएबल है, मतलब यहां आप देख पा रहे हैं कि m एक है और वेरिएबल दो है। जब भी आपका जो है m छोटा हो जाता है n से तो यहां पर आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते, can not solve it, can not solve, ठीक है, ये सॉल्व किया नहीं जा सकता। लेकिन अगर एग्जामिनर आपसे फिर भी इसका वैल्यू पूछ रहा है कि बताइए भाई x cube plus six x p plus p cube का वैल्यू क्या है, तो ऐसे केस में आपको समझना होगा कि आप यहां पर एक वेरिएबल को कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। या तो आपको यहां पर m इक्वल टू एन होना चाहिए या तो m greater than n होना चाहिए, m greater than n होना चाहिए, तब जाके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये सॉल्वेबल होता है, ठीक है, ये सॉल्वेबल होता है। लेकिन अगर यहां m छोटा हो गया n से, इस केस में आप क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस ले लेंगे, यानी कि n minus m, n minus m जितना वैल्यू आ गया उतने ही वेरिएबल को आप मान के चल सकते हैं, सारे वेरिएबल को नहीं। ऐसा नहीं कि इसको भी मान लिया उसको भी मान लिया, ऐसा नहीं।
आपको यहाँ पे दो वेरिएबल दिखा, एक इक्वेशन दिखा, तो दो माइनस एक आप करेंगे, दो माइनस एक कितना हो गया, एक हो गया। एक वेरिएबल को आप कुछ भी मान सकते हैं, जैसे p है ना, p को मैं जीरो मान लेता हूं और सॉल्व करूंगा तो सेम उत्तर आएगा, ठीक। चलिए समझते हैं यहाँ पर। तो मैंने कहा कि दो वेरिएबल है, एक इक्वेशन है, तो क्या करेंगे, p को मैं मान लूंगा जीरो, तो x का मान कितना आएगा, टू। अब x को माना नहीं जा सकता क्योंकि दो वेरिएबल एक इक्वेशन है, तो एक ही वेरिएबल को मैं मान सकता हूं और एक ही वेरिएबल को मानने पर वैल्यू जो है x का वैल्यू टू आ रहा है, क्योंकि मैंने p को जीरो माना। तो ये जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, बचा क्या एक्स क्यूब, तो टू का क्यूब बताइए आंसर कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, ठीक। तो C is the correct answer for this question, ठीक है। यहां तक समझ में आ गई। कहां कहां पर हम वैल्यू को नहीं मान सकते, जब number of variable equal to number of equation है तो वहां पर आपको सॉल्व करना होगा, या नंबर ऑफ इक्वेशन ज्यादा है वेरिएबल से तो उस केस में भी आपको सॉल्व करना होगा, कुछ भी वैल्यू आप नहीं ले सकते। लेकिन जब ऐसा कंडीशन है वहां पर आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से अब कुछ नए पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। इस सवाल को करने के पहले कुछ फॉर्मूलाज नए जो मैंने आपको पिछले वीडियो में नहीं बताया है उसको नोट डाउन कर लेते हैं, ठीक है। नोट डाउन करेंगे, a plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर होता है a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C है, ठीक है। This is the new formula for this video. अब यहां से आप इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं कि a plus B plus C का जो होल स्क्वायर होता है इसका मान होता है a square plus B square, ठीक है, plus C square plus two को यदि मैं कॉमन निकाल दूं तो यहां जाएगा a B plus B C plus C है, ठीक है, A B plus B C plus C है, ठीक है। इस तरीके से भी आप इस फॉर्मूले को लिख सकते हैं। दोनों तरीके सही हैं, अपने अपने आप जगह पे सही है, और इस तरीके से दोनों तरीके से आप इन दोनों फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, कई बार सवालों में आपको A B plus B C plus C A निकालने को कहा जाता है, कई बार A square plus B square plus C square निकालने को, और कई बार A plus B plus C निकालने को कहा जाता है। तो ये दोनों, ये फॉर्मूला जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप बढ़िया से बना के रखिए इस फॉर्मूले को। अब इस फॉर्मूले के ऊपर कुछ क्वेश्चन देखेंगे, और भी कुछ फॉर्मूले हैं इसको मैं कवर करूंगा। पहले आते हैं इस फॉर्मूले पे। देखिए यहां पर क्या है, इस सवाल को देखिए, यहां पर आपको क्या दिया है, यह है x square plus x by Y का होल स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक, प्लस वाई बाय एक्स का होल स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है। और प्लस देखोगे तो यहां क्या है, four into x by Y है, ब्रैकेट यदि खोल दूं तो four into y by x plus six है। देखिए अगर आप इसको सॉल्व करने जाएंगे तो यहां ज्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा कि करना क्या है हमें, ठीक, क्योंकि यहां स्क्वायर है, यहां स्क्वायर है, तीसरा स्क्वायर तो दिखाई ही नहीं दे रहा, क्योंकि हमने अभी जब फॉर्मूला देखा a plus B plus C के होल स्क्वायर का, उसमें हमने देखा a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A होता है। लेकिन यहां पहला स्क्वायर तो समझ में आया, दूसरा स्क्वायर तो समझ में आया, क्या तीसरा स्क्वायर दिखा? आप कहेंगे नहीं दिखा।
तो कैसे इसको इंटरप्रेट किया जाए, उसके लिए इस चीज को थोड़ा सा चौकन्ना रहिए कि आप यहां देखिए, यहां पर क्या है, चार कैसे आ गया। मैंने आपको जो फॉर्मूला लिखा है उसमें तो टू ए बी है, माना कि ए जो है वो इतना था तो यहां पर एक्स बाय वाई आना अनिवार्य है। तो बी क्या हो सकता है, बी यहां पर दो ही तो हो सकता है, क्योंकि अगर दो मल्टीप्लाइड बाय बी बराबर चार है मतलब दूसरा वैल्यू दो होगा। यानी एक वैल्यू जो यहां पर नहीं दिखाया गया है डायरेक्टली वो क्या है, तो वो है टू। क्लियर? तो मैं यहां पर तीसरा वाला जो वैल्यू है उसको मैं यहां पर लिख लेता हूं, जो कि हो जाएगा इस छह से इसको तोड़ के लिख लेते हैं चार प्लस दो। चार प्लस दो क्यों? क्योंकि चार जो है ये हो जाएगा दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर। अब बात समझ में आती है कि ये जो पूरा एक्सप्रेशन है, ए स्क्वायर है, बी स्क्वायर है, सी स्क्वायर ये है, मतलब टू का स्क्वायर, क्योंकि two multiplied by A B करोगे तो टू इंटू ए और इस टू से मल्टीप्लाई करने पर ये आएगा, साथ में two into B multiplied by इस वाले टू से मल्टीप्लाई करोगे ये आएगा, साथ में एक बार ये दोनों भी तो मल्टीप्लाई होंगे, एक बार ये दोनों भी तो मल्टीप्लाई होंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे x by y plus y by x one होता है, वहां पर ये टू मल्टीप्लाइड बाय वन आ रहा है। क्लियर है? मतलब ये जो टोटल वैल्यू है इसको आप ऐसा लिख सकते हैं x by y plus y by x plus two का होल स्क्वायर। क्लियर है? यहां तक बात समझ में आ गई। अब देखिए इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि वैल्यू क्या दिया है, रूट पांच प्लस एक, ठीक है, ये है आपके x का वैल्यू और y का वैल्यू क्या है तो रूट पांच माइनस एक प्लस y का वैल्यू क्या है तो रूट पांच माइनस एक डिवाइडेड बाय रूट पांच प्लस एक और प्लस का दो है, इसका होल स्क्वायर हमें निकालने को कहा गया। तो 25 है, हो सकता है 25 ही उत्तर होगा क्योंकि होल स्क्वायर में है, फिर भी एक बार सॉल्व कर सकते हैं, इसका वैल्यू देखते हैं कितना आ रहा है। इन दोनों को पहले सॉल्व कर लेते हैं, ये पहला और दूसरे वाले टर्म को। तो इसका जो एलसीएम आएगा पांच माइनस एक आएगा, क्योंकि a plus b into a minus b के फॉर्म में, तो ए स्क्वायर हो जाएगा पांच, बी स्क्वायर हो जाएगा वन, मतलब नीचे आ जाएगा आपका वैल्यू चार। ठीक, यहां तक समझ में आ गया। A square minus b square के फॉर्म में एलसीएम आएगा a plus b into a minus b के फॉर्म में। ठीक है, तो यहाँ रूट पांच का स्क्वायर पांच होता है, पांच माइनस एक करोगे तो चार आ जाएगा। यहां ऊपर क्या आ रहा है, ये आ जाएगा रूट पांच प्लस एक का होल स्क्वायर प्लस रूट पांच माइनस एक का होल स्क्वायर। देखिए कुछ चीजें जो है वो आप माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं। A plus b whole square plus a minus b whole square के फॉर्म में है कि नहीं है, और a plus b whole square plus a minus b whole square का फॉर्मूला होता है two into a square plus b square. मतलब ये जो वैल्यू है इसके जगह पे ये प्लस टू है यहां पर, ठीक, और इसका होल स्क्वायर हमें निकालना था। इसके जगह पे मैं डायरेक्टली क्या लिख सकता हूं, इसके जगह पे डायरेक्टली हम ये लिख सकते हैं कि ये है भैया टू मल्टीप्लाइड बाय रूट पांच का स्क्वायर जो कि हो जाएगा पांच प्लस एक डिवाइडेड बाय चार, ठीक है, और प्लस का टू आगे लगा हुआ है, इसका होल स्क्वायर निकालना है हमें, ठीक। ये कितना हो गया, छह हो गया। इसके जगह पे हम लिख लेते हैं छह, दो से काटोगे दो आ जाएगा, दो से काटोगे यहां पर ये तीन बन जाएगा, तीन प्लस दो है, और जैसे कि मैंने आपको बताया पांच का स्क्वायर जो कि कितना है ट्वेंटी फाइव, परफेक्ट स्क्वायर है, तो देखते साथ वैसे तो ऑप्शन डी ही लग रहा था क्योंकि आपको परफेक्ट स्क्वायर वैल्यू था, और इसका आंसर जो है वो पच्चीस हो सकता है, लेकिन इतना रिस्क मत लीजिए, थोड़ा सा और पंद्रह बीस सेकंड और स्पेंड करके पूरा उत्तर निकाल लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि रिस्क नहीं लेना है। वैसे 25 है, वैसे स्क्वायर था तो वही आंसर होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां से जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है जो मैं कवर कराऊंगा, क्योंकि आपके 2018 में इस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे गए थे। एक सवाल आपका x plus one by x था, दूसरा पैटर्न जो था वो फिक्स था, इस पैटर्न का सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। देखिए यहां करना क्या है, दिया है एट एक्स प्लस वाई का whole cube minus twenty seven x minus y का whole cube divided by five y minus x का मान दिया है, A x square plus b x y plus c y square का वैल्यू आपको यहां पर दिया है और निकालना क्या है तो यहां पर आपको a plus b plus c निकालना है। देखिए सीधी सिंपल सी बात है, एक्स वाई और जेड आपको एक्स, एक्स वाई और वाई स्क्वायर दिखा तो मैं x equal to y equal to one मैं अगर डाल दूं तो कहीं ना कहीं वैल्यू जो है वो मेरे को क्या मिलेगा, a plus b plus c मिलेगा। डायरेक्टली आप x equal to y equal to one डाल दीजिए तो यहां से क्या मिल रहा है, यहां राइट हैंड साइड में जो वैल्यू है a plus b plus c हो गया, ठीक। और जो यहां पर वैल्यू है ये बन जाएगा टू का क्यूब, टू का क्यूब मतलब कितना, तो यहां पर आ जाएगा आठ, आठ इंटू आठ सिक्सटी फोर, और x माइनस वाई जो है ये तो जीरो बन गया, और डिवाइडेड बाय बटे में क्या है पांच माइनस एक यानी चार, चार से इसको काटोगे तो सोलह आ रहा है, तो a plus b plus c का मान कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ठीक। ये तो हो गया भाई शॉर्ट ट्रिक, लेकिन ये शॉर्ट ट्रिक हर जगह नहीं लगता। शॉर्ट ट्रिक लगाने के पहले ये सीखना जरूरी है कहां लगना चाहिए। तो देखिए जब भी आपको a plus b plus c दिखा, यहाँ एक्स स्क्वायर एक्स वाई और वाई स्क्वायर है, इस तरीके के वैल्यूज यहां जो सब्स्टिट्यूट हो रहे हैं जो डायरेक्टली हमें a plus b plus c तक पहुंचा दे, वहां शॉर्ट ट्रिक काम आ जाएगा। लेकिन ऐसा हर बार नहीं होता, तो उसके लिए आपको बेसिक अप्रोच पता होना चाहिए। बेसिक अप्रोच क्या है समझ लीजिए। हमने पिछले वीडियो में जो फॉर्मूलाज याद करके रखे हैं उन फॉर्मूले को थोड़ा गौर से देखिए। A cube plus b cube का फॉर्मूला होता है a plus b into a square minus a b plus b square, और a cube minus b cube का फॉर्मूला होता है a minus b into a square plus a b plus b square. इस फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड सवाल बनते हैं, ठीक। तो पहले तो आप अच्छे से इसको नोट डाउन कर लीजिए, आठवें नंबर का फॉर्मूला, नौवें नंबर का फॉर्मूला, जिसके ऊपर बेस्ड अभी जो क्वेश्चन हमने देखा वो है, ठीक। तो आइए समझते हैं इस सवाल को कैसे हम सॉल्व करें। देखिए कहीं ना कहीं ये जो वैल्यू है ये क्या है, ये है two into x plus y का होल क्यूब है, बराबर minus of three into x minus y का होल क्यूब है, ठीक। और नीचे अगर आप देखें गौर से तो है क्या ये वैल्यू, ये है two into x plus y, ठीक है, minus of three into x minus y, यही। तो अगर मैं इसमें ब्रैकेट खोलूं तो क्या मिलेगा, डिनोमिनेटर को अगर आप गौर से देखेंगे तो वैल्यू क्या है, तो डायरेक्टली यहां पर आप देख पा रहे हैं ये हो जाएगा two x plus two y, ठीक है, माइनस का थ्री एक्स प्लस का थ्री वाई, ठीक। तो three y plus three y plus two y हो जाएगा फाइव वाई, और minus three x plus two x करोगे तो माइनस एक्स आएगा, फाइव वाई माइनस एक्स आ रहा है कि नहीं यहाँ नीचे डिनोमिनेटर, ठीक।
तो देखिए वैल्यूज जो है वो कहीं ना कहीं यही दिया है कि ए क्यूब ऊपर क्या है, A cube minus B cube, इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो A minus B into A square plus B square plus A B, यही होता है। अब इसने क्या किया, इस A B A minus B को नीचे ले आया, ए माइनस बी को नीचे ले आया, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ ए क्यूब है, एक्चुअली क्यूब है ये, इसको करेक्ट कर लेना, ये क्यूब है, और ये नीचे A, A cube minus B cube ऊपर है, नीचे ये ए माइनस बी को नीचे ले गया, तो A cube minus B cube का जो वैल्यू है ये है ए माइनस बी, ठीक। और यहाँ आगे क्या है, तो A square plus A B plus B square, यही दिया हुआ है, ठीक है, A square plus A B plus B square, जिसमें ए का मान ये कर रहा है, ए का काम ये कर रहा है, बी का काम ये कर रहा है। तो आप डायरेक्टली यहाँ ए और बी को ओपन करके पूरा सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन यहाँ जब शॉर्ट ट्रिक लग सक-, लग गया है, यहाँ उसको इस तरीके से सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन आगे जब भी कभी इस तरीके का क्वेश्चन दिखे तो ये वाला फॉर्मूला भी आपको लगाना आना चाहिए। तो पहले तो आप ये देख लीजिए कि फाइंड क्या करना है। अगर इस तरीके का कुछ चीज फाइंड करना है तो डायरेक्टली मैंने शॉर्ट ट्रिक बता दी आपको, x इक्वल टू वाई को वन डाल देंगे, x इक्वल टू वाई को वन डालेंगे, a plus B plus C आ गया, आंसर यहाँ पर सिक्सटीन आ रहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें अगला सवाल देखिए, यहाँ पर अब जब फाइंड करने को कहा four A minus B plus five C, अब यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक काम नहीं आएगा, तो अब यहाँ पर फॉर्मूला आपको लगाना ही होगा, दूसरा कोई तरीका नहीं है, ठीक। तो समझिए यहाँ अब दिया क्या हुआ है, इसको थोड़ा सा समझेंगे क्या दिया है। यहाँ पर दिया सत्ताईस एक्स स्क्वायर और ये three forty three Y cube, मतलब ये जो है थ्री एक्स का क्यूब है, ठीक है, माइनस सात वाई का क्यूब है, और नीचे डिनोमिनेटर में यदि आप देखें तो क्या है, यहां पर थ्री एक्स माइनस सात वाई दिया हुआ है। अब A cube minus B cube के फॉर्मूले को डायरेक्टली लगाएंगे तो आगे यहाँ ए माइनस बी तो नीचे आ गया, बचा क्या, ए स्क्वायर बचा, तो थ्री, थ्री एक्स स्क्वायर यानी नाइन एक्स स्क्वायर आएगा, प्लस इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होगा तो ट्वेंटी वन एक्स वाई आएगा एक बार, ठीक है, और plus Y square, Y square का मतलब सात का वाई का स्क्वायर करोगे तो फोर्टी नाइन वाई स्क्वायर आएगा। इसको कंपेयर कर लेंगे हम इससे, इसको कंपेयर कर लेंगे हम इससे, तो ए का मान कितना हो गया जो एक्स स्क्वायर के सामने, एक्स स्क्वायर के सामने क्या है नौ है, तो ए का मान आ जाएगा नौ, ठीक है। बी का मान क्या है, वाई स्क्वायर के सामने क्या है, वाई स्क्वायर के सामने आपने देखा फोर्टी नाइन है, तो बी का मान कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन हो जाएगा। सेवन सी का मतलब वो है जो एक्स वाई के सामने है, और एक्स वाई के सामने कितना ट्वेंटी वन है, मतलब सेवन सी, सेवन सी बराबर ट्वेंटी वन है, तो सी का मान हो जाएगा थ्री। तो हमने ए बी सी का वैल्यू निकाल लिया है, अब जो वैल्यू पूछा है उसको डायरेक्ट निकालिए। फोर ए पूछा था तो फोर ए कितना हो जाएगा, फोर इंटू ए हो जाएगा थर्टी सिक्स, माइनस बी पूछा था तो ये फोर्टी नाइन माइनस हो जाएगा, प्लस फाइव सी है तो फाइव सी इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना आ रहा है पंद्रह आ रहा है, तो पंद्रह और इसको जोड़ेंगे तो वैल्यू आ रहा है fifty one, fifty one minus forty nine करोगे तो वैल्यू कितना आ जाएगा टू आ जाएगा, ठीक। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक समझ में आ गई बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए इससे सवाल जो है क्या दिया हुआ है, यहां दिया हुआ है आपको कि ये है आपका eight x cube minus of eight x cube minus of twenty seven Y cube. तो आपको यहां पर दिया हुआ है टू एक्स का whole cube minus three Y का होल क्यूब। तो आप फॉर्मूला लगाएंगे डायरेक्टली जो कि होता है ए माइनस बी, तो two x minus three Y A cube minus B cube का फॉर्मूला, और ब्रैकेट में आ जाएगा ए स्क्वायर यानी four x square plus A B, plus A B का मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना, सिक्स एक्स वाई आएगा। चलिए सिक्स एक्स वाई को आगे लिख लेते हैं क्योंकि यहाँ एक्सप्रेशन में भी आगे, और एक बी स्क्वायर आता है तो थ्री वाई का स्क्वायर मतलब नाइन वाई स्क्वायर आएगा। कंपैरिजन बस करना है, अब कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट आप करिए। देखिए पहला वाला ब्रैकेट जो है उसमें आपको क्या दिया है, A X plus B Y दिया है, ठीक, यहाँ पे इक्वल टू क्या दिया था, यही दिया था ना। आगे वाले ब्रैकेट में देखोगे तो सी एक्स स्क्वायर दिया है, माइनस डी वाई स्क्वायर दिया है और प्लस में सिक्स एक्स वाई दिया है। तो क्या यहाँ से हम ए बी सी का वैल्यू निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते, ए बी सी डी का? आप कहेंगे बिल्कुल निकाल सकते हैं। ए का मान क्या है टू, बी का मान क्या है माइनस थ्री, सी का मान क्या है चार और डी का मान क्या है तो माइनस नाइन। क्या निकालना है सवाल में, तो A plus B plus C minus D का मान निकालना है, मतलब ए का मान है टू, बी का मान है माइनस थ्री, सी का मान है चार और माइनस डी निकालना है। डी तो पहले ही माइनस है तो माइनस प्लस माइनस करोगे तो प्लस का नौ आ जाएगा, ठीक। तो नौ दो ग्यारह प्लस चार करोगे पंद्रह आएगा, माइनस तीन करोगे तो बारह आ जाएगा उत्तर, ठीक। तो आंसर क्या है, ट्वेल्व जो है B is the correct answer for this question, ठीक। आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट लगाना है, कुछ चीजें फिर से मैंने यहां पर आपको समझाने के लिए लिखा है, आप डायरेक्टली यहां पर इस तरीके से एक्सप्रेशन लिख कर इसको कंपेयर कर सकते हैं क्वेश्चन से कि ए का मान, बी का मान, सी का मान, डी का मान क्या। गलती होने के चांसेस भी होती है क्योंकि आसान सवाल है, ठीक है, तो देखने में कई बार गलती हो जाती है, तो प्लस माइनस साइन अच्छे से देख के इसको सॉल्व करेंगे। चलिए next question, A cube minus B cube का मान है दो सौ आठ, ए माइनस बी चार है। अब आपको A square plus B square minus A B का मान निकालना है। देखिए क्या निकालना है हमें, A plus B whole square और यहां पर प्लस माइनस ए बी है, तो A plus B whole square का मतलब क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है ना। इस प्लस टू ए बी में माइनस ए बी को माइनस कर देंगे तो वैल्यू कितना आ जाएगा भाई, तो प्लस ए बी आ जाएगा, करेक्ट। यही निकालना है हमें। और हम ये जानते हैं भाई कि A cube minus B cube के फॉर्मूले में कहीं ना कहीं ये वैल्यू आता है, और A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या है, ए माइनस बी, आगे क्या बचता है तो A square plus B square plus A B बचता है, और इसका वैल्यू आपको दिया है दो सौ आठ, इसका वैल्यू आपको दिया है दो सौ आठ। तो यही तो पूछा ना, A square plus B square plus A B का ही तो मान पूछा ना यहाँ पे, क्योंकि A plus B whole square minus A B करोगे तो वही आएगा, A square plus B square plus A B ही आएगा। और ए माइनस बी का वैल्यू भी आपको दिया है चार, तो इसके जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, ये जो एक्सप्रेशन है इसके जगह मैं लिख सकता हूँ चार, चार जो है इसको काट देगा फिफ्टी टू टाइम्स, तो हमको जो फाइंड करना था उसका आंसर हो जाएगा C, that is the correct answer. यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब ये थोड़ा सा स्पेशल पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है, ये जो सवाल है इसमें आपको कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट से ही इसको सॉल्व करना है। तो आइए समझते हैं इसको कैसे सॉल्व किया जाए।
देखिए डायरेक्टली अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपको समझ में नहीं आएगा कि करें तो क्या करें। तो देखिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा, क्योंकि ये पाँच जो है क्यूब रूट के अंदर है, हमें निकालना है a plus B plus C, तो कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट यहाँ भी होगा। हम क्या करेंगे भाई, हम कर देंगे पाँच इक्वल टू एक्स का क्यूब मान लेते हैं, पाँच को इक्वल टू एक्स का क्यूब कर लेते हैं। जैसे आप पाँच इक्वल टू एक्स का क्यूब करोगे तो ये पाँच का क्यूब रूट है और पाँच का क्यूब रूट का मतलब क्या होगा, एक्स होगा, तो वन प्लस ये बन जाएगा एक्स, और ये तो पच्चीस का क्यूब रूट है, तो पहले तो पाँच का क्यूब रूट हो गया एक्स और उसका आपको स्क्वायर निकालना होगा क्योंकि पच्चीस है तो इसका वैल्यू हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब इस फॉर्मूले को आप देखिए, इस फॉर्मूले से हम क्या करें, क्योंकि मुझे यह पता है कि अगर मैं यहाँ x माइनस वन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दूँ, x माइनस वन से मैंने क्या किया, ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो नीचे वाला जो पार्ट है ये बन जाएगा x cube minus one. X cube minus one cube का फॉर्मूला ही तो है x minus one into x square plus x plus one, मतलब ये आपके a a cube minus b cube का फॉर्मूला बन गया। तो आप इसको लिख सकते हैं एक्स क्यूब माइनस वन, ऊपर आ जाएगा x minus one. X cube minus one क्या है भाई, एक्स क्यूब का मान तो पाँच है, एक्स क्यूब माइनस वन का मान कितना होगा, चार हो जाएगा, मतलब ये चार बन गया। तो एक्चुअली हमें जो वैल्यू मिला वो क्या मिला कि ये root cube root of five है, क्यूब रूट ऑफ फाइव है माइनस एक डिवाइडेड बाय चार, ये है किसका वैल्यू, तो इसका वैल्यू। और हम यहाँ पर देख रहे हैं कि इसका मान क्या है, ए क्यूब रूट ऑफ पच्चीस plus b cube root of पाँच प्लस सी। अब देखिए आप कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट करेंगे डायरेक्टली, ठीक, कि बी का मान क्या है, बी का मान है भाई, इसको अगर मैं थोड़ा सा ब्रैकेट ओपन कर लूँ नीचे वाले को तो यहाँ पे बटा एक बटा चार आएगा और यहाँ पे एक बटा चार आएगा, मतलब यहाँ क्यूब रूट ऑफ पच्चीस वाला टर्म तो है ही नहीं, मतलब ए का वैल्यू क्या है, तो ए का मान है जीरो, ए का मान क्या है, तो ए का मान है जीरो। बी का मान क्या है, क्यूब रूट ऑफ पाँच के सामने बी है तो क्यूब रूट ऑफ पाँच के सामने यहाँ एक चौथाई है, तो बी का मान हो जाएगा वन बाय फोर। सी का मान क्या है, सी यहाँ पर कांस्टेंट टर्म है तो सी का मान क्या हो जाएगा, सी का मान यहाँ पर माइनस एक बटा चार आ जाएगा, ठीक। तो कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट यहाँ पे भी हो रहा है, जो हमारे पिछले सवाल में था वहाँ भी हो रहा था। तो यहाँ ए बराबर जीरो है, बी बराबर एक चौथाई है, सी बराबर माइनस वन बाय फोर है, तो a plus b plus c करोगे जीरो आएगा, क्योंकि ये तो जीरो ही था, ये वन बाय फोर प्लस में माइनस वन बाय फोर है, दोनों को जोड़ने पर जीरो हो जाएगा। तो ओवरऑल आंसर कितना हो गया, ए जीरो, ठीक है। एक और सवाल लेते हैं सेम पैटर्न का। अब बताइए भाई इस सवाल, इस सवाल को आपसे बन जाना चाहिए, ठीक, मेरे बनाने के पहले। तो देखिए जैसे ही आपने देखा इस तरीके से अरेंज्ड है, तो मैं क्या करूँगा, टू को मान लूँगा एक्स क्यूब, टू को एक्स क्यूब मानने से ये हो जाएगा कि ऊपर वन है, ये बन जाएगा आपका x square plus x plus one. मैं क्या करूँगा, ऊपर नीचे एक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, क्योंकि एक्स माइनस वन का फॉर्मूला हमारे पास है, x minus x cube minus one cube के फॉर्मूले में ये आ जाएगा नीचे वाला, तो बन जाएगा x cube minus one cube, नीचे कितना आ गया एक्स क्यूब माइनस वन आ गया ये, ठीक। और ऊपर क्या है तो एक्स माइनस वन है, एक्स का मान हमने माना था, एक्स का मान हमने क्या माना है, क्यूब रूट ऑफ टू, तो ऊपर आ गया भाई cube root of two minus का वन और नीचे आ गया कितना, एक्स क्यूब का मान है टू, तो ये टू माइनस वन यानी इसका वैल्यू तो हो गया वन, पूरे का वैल्यू क्या हो गया वन, मतलब इस पूरे एक्सप्रेशन का वैल्यू जो है ये कुछ और नहीं है बल्कि cube root of two minus one है। और सवाल में अगर आप देखेंगे तो इसका मान दिया हुआ है a cube root of four plus b cube root of two plus c, ठीक है। तो आप कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट फिर से करेंगे, आप देखेंगे यहाँ क्यूब रूट ऑफ फोर है, क्या यहाँ क्यूब रूट ऑफ फोर है? आप कहेंगे नहीं है, मतलब ए का मान हो गया जीरो। यहां पर जो है क्यूब रूट ऑफ टू के सामने बी है, तो यहां बी के सामने क्या है वन है, तो बी का मान क्या हो गया वन। यहां कांस्टेंट टर्म सी है, यहां कांस्टेंट टर्म सी क्या है माइनस वन है, तो यहां सी का मान हो जाएगा माइनस वन। सवाल में क्या निकालना है उसको थोड़ा गौर से देखिए, ए प्लस बी निकालना था लेकिन माइनस सी था, तो ए तो जीरो हो गया, बी वन हो गया। अब माइनस सी का मतलब क्या है, माइनस ऑफ माइनस वन, और माइनस ऑफ माइनस वन करोगे तो प्लस वन हो जाएगा, मतलब टू हो गया। ठीक, सी सवाल का सही उत्तर। यहां तक चीजें समझ में आ गई, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से जो है बहुत important pattern of question start हुआ है। Again this is also very important pattern of question, इससे मैं आपको बहुत सारी चीजें सिखाऊंगा, इसको समझना चालू करिए। कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स अब हम नोट डाउन करना चालू करेंगे, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या देखा, a plus B plus C के होल स्क्वायर का फॉर्मूले के ऊपर देखा, फिर हमने देखा कंपैरिजन ऑफ कोएफिशिएंट के ऊपर एग्जाम में किस तरीके के सवाल आते हैं। अब मैं आता हूं इस तरीके के पैटर्न ऑफ क्वेश्चन में, जहां पर आपको लग रहा है कि यहां पर एक इक्वेशन है दो वेरिएबल, एक इक्वेशन है दो वेरिएबल है, तो आप कहेंगे सर यहां पर हम कुछ वैल्यू को मानकर यहां पर ए प्लस बी निकाल लें। तो देखिए ये भी आ-, एक गलती है कि अगर हम short trick short trick short trick समझते चले जाएं तो इस तरीके के सवाल में आप जाएंगे तो आप फंस जाएंगे, क्योंकि लग तो रहा है कि यहां पर एक इक्वेशन और दो वेरिएबल है, लेकिन यहां अगर आप कुछ वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करें तो वो आंसर सही नहीं होगा, क्योंकि ये एक्चुअली एक पॉइंट का इक्वेशन है। किसका इक्वेशन है? एक पॉइंट का इक्वेशन, ठीक है। और एक पॉइंट के इक्वेशन का मतलब एक ऐसा सर्कल जिसका रेडियस जीरो होता है, और ऐसा केवल और केवल इस तरीके के इक्वेशन में एकमात्र सॉल्यूशन हो सकता है। ऐसा क्यों है उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, जब भी आपने देखा इस तरीके का एक्सप्रेशन कि A square capital B square plus capital C square जो है ये जीरो है, जिसमें ए बी सी क्या है, रियल नंबर्स है, जिसमें ए बी सी क्या है, रियल नंबर्स है। रियल नंबर्स यानी वास्तविक संख्या है, ठीक है, वास्तविक संख्या ये हमने पढ़ा है। एबीसी क्या है, वास्तविक संख्या।
ठीक है, वास्तविक संख्याएं क्या है, काल्पनिक संख्याएं क्या है, ये हमने देखा था आपके नंबर सिस्टम में, क्लासिफिकेशन में। वास्तविक संख्या मतलब ऐसी संख्या जो इमेजिनरी नहीं है, काल्पनिक नहीं है, यानी कि जो माइनस रूट, रूट ओवर के अंदर नेगेटिव वैल्यू ना दे, ठीक है, तो ऐसी संख्या, क्योंकि स्क्वायर करने के बाद नेगेटिव वैल्यू नहीं आना चाहिए। तो अगर मैंने कभी भी देखा कि A square plus B square plus C square बराबर जीरो है, इसका एकमात्र सॉल्यूशन पॉसिबल होता है, one and only one solution possible होता है, और वो ये है कि A is equal to zero होगा, B is equal to zero होगा, C इक्वल टू जीरो होगा। ठीक, फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के जरिए इसको समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल समझिए इसको, एग्जाम्पल समझिए, यहां पर मैं दे देता हूं आपको एक एग्जाम्पल। जैसे कि दिया हुआ है सवाल में x माइनस थ्री का whole square plus y minus two का whole square plus z minus one का होल स्क्वायर दिया हुआ है, या z प्लस वन का होल स्क्वायर आपको दिया हुआ है। ठीक, इस तरीके से आपको दिया है वैल्यू। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब जब भी इस तरीके का एक्सप्रेशन दिख गया तो इसमें एकमात्र सॉल्यूशन ये होगा कि ये भी जीरो हो, ये भी जीरो हो, ये भी जीरो हो, यानी कि क्या x माइनस थ्री भी इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक, और y माइनस टू भी इक्वल टू जीरो होना चाहिए, z प्लस वन भी इक्वल टू जीरो होना चाहिए, यानी कि x बराबर कितना तो थ्री, y बराबर कितना तो टू, और z बराबर कितना तो माइनस वन। एकमात्र सॉल्यूशन पॉसिबल। ऐसा क्यों हो रहा है उसके बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए आपने क्या देखा कि इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर जीरो है, इन राइट हैंड साइड में हमें क्या चाहिए, जीरो चाहिए। यदि मैं यहां पर c को या b को या a को, इन तीनों में से किसी भी एक को जीरो से थोड़ा सा भी बड़ा वैल्यू ले लूं, जैसे 0.1 भी ले लूं, या सपोज करिए थोड़ी देर के लिए अगर मैं 1 ले लेता हूं, इसको अगर मैंने 1 ले लिया, अगर ये 1 हो गया तो यहां पॉजिटिव नंबर आ गया, तो इन दोनों में से किसी को तो नेगेटिव होना पड़ेगा ना, क्योंकि यहां जीरो चाहिए। तो अगर यहां पर एक धनात्मक संख्या आ गया जो शून्य से बड़ा है, तो इन दोनों में से किसी को तो ऋणात्मक होना होगा। और परफेक्ट स्क्वायर कभी अगर ऋणात्मक हो गया तो वो एक काल्पनिक संख्या हो जाती है, जो कि मैंने पहले कंडीशन दे दिया कि ये रियल नंबर है, वास्तविक संख्या है। तो कभी भी वास्तविक संख्याओं में अगर उसका स्क्वायर हम ले लें और इक्वल टू जीरो हो इन सब का वैल्यू, उसका एकमात्र सॉल्यूशन ये होता है a is equal to zero, b is equal to zero, c is equal to zero. मतलब अगर इस तरीके का एक्सप्रेशन दिख जाए, x माइनस थ्री का होल स्क्वायर बराबर y माइनस टू का होल स्क्वायर बराबर z प्लस वन का होल स्क्वायर, ऐसे में x इक्वल टू थ्री होता है, y इक्वल टू टू होता है, z इक्वल टू माइनस वन होता है। इसका दूसरा कोई सॉल्यूशन संभव ही नहीं है, ठीक, असंभव है। चलिए अब यहां से देखिए इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने जाओगे तो a square plus B square is equal to four b plus six a minus thirteen. A plus B का मान निकालना है, मतलब a का वैल्यू होना चाहिए, b का वैल्यू होना चाहिए। तो देखिए मैं यहां पर क्या करूंगा, पहले आपको बेसिक से समझा देता हूं, फिर शॉर्ट ट्रिक फटाफट कैसे लगाना है वो भी सिखाएंगे।
ए स्क्वायर दिख गया, बी स्क्वायर दिख गया और यहाँ पर ये वैल्यू दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, इन सारी चीजों को दूसरी तरफ ले आइए। A square minus four, six A, A वाले टर्म को ए के साथ लिख लेते हैं तो यहाँ सिक्स ए आ जाएगा, ठीक, और प्लस बी स्क्वायर के साथ मैं यहाँ पर माइनस फोर बी कर लेता हूँ। ये जो माइनस का तेरह है दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस तेरह होगा, इक्वल टू जीरो दिया है। अब आप खुद बताइए, इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए मुझे यहाँ पे नौ चाहिए कि नहीं? अगर मैं नौ वहां लिखता हूं तो इस तेरह में से नौ माइनस घटा के वहां भेजना होगा, मतलब ये चार होगा। अब आप खुद इस एक्सप्रेशन को देखिए कि ये क्या है, ये A square minus two A B plus three square, यही है। ये क्या है, B square minus two B into two plus two square, यही है। अब अगर आप इसको देखेंगे तो ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर है ये, प्लस बी माइनस टू का होल स्क्वायर है, correct, is equal to zero. मतलब ये भी जीरो होना चाहिए और ये भी जीरो होना चाहिए, मतलब इसका मान जीरो है तो ए इक्वल टू थ्री होगा, इसका मान जीरो है तो बी इक्वल टू टू होगा, मतलब ए इक्वल टू थ्री है, b is equal to two है, ठीक। तो आपको सवाल में क्या निकालना था, ए प्लस बी निकालना था, तो थ्री प्लस टू करोगे, थ्री प्लस टू कितना आ जाएगा, थ्री प्लस टू हो जाएगा पांच। बेसिक अप्रोच समझ में आ गया। चलिए अब देखिए इसका फास्ट अप्रोच क्या है उसको हम सीख लेते हैं। पहले तो आप इस बेसिक अप्रोच को समझ लीजिए कि यहां पर ऐसा हो रहा है क्योंकि ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर है, बी माइनस टू का होल स्क्वायर, मतलब इस इक्वेशन का एकमात्र सॉल्यूशन पॉसिबल था जो कि थ्री और टू है, जो कि एक पॉइंट का इक्वेशन। अब यहां से मैं आपको समझाता हूं कि यहां पर ए, इसका शॉर्ट ट्रिक क्या होगा। इसका शॉर्ट ट्रिक मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूं। अगर आपको यहां पर एक एक्सप्रेशन दिख रहा है, इसके सामने वन है, इसके सामने वन है, और यहां पर टू फोर और सिक्स दिखा, आपको बस ये देखना है कि two square plus three square बराबर तेरह होता है, तो यहां माइनस तेरह होना चाहिए। अगर ये हो गया, इतना चीजें अगर आपको समझ में आ गई कि यहाँ वन है, यहाँ वन है और यहाँ two square plus three square करने पर यहाँ तेरह आ रहा है जो कि माइनस तेरह से कट जाएगा, तो डायरेक्टली ए क्या होगा, इसके सामने सिक्स के सामने जो वैल्यू है उसका आधा ए होगा, मतलब ए हो जाएगा six divided by two, B हो जाएगा चार डिवाइडेड बाय टू, मतलब कितना, तो थ्री और यहाँ पे टू, थ्री कॉमा टू, ठीक है, और थ्री कॉमा टू जोड़ने पर यहाँ पर फाइव आता है। इस रिजल्ट को आप डायरेक्टली नोट डाउन करके रखिए, फिर मैं आपको यहाँ पर वापस लेकर आऊंगा और सारे क्वेश्चंस अब हम करेंगे डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक के जरिए। जैसे सपोज करिए आपको दिया हुआ है कोई वैल्यू है, इस तरीके से दिया है कि A x square plus B Y square plus C Z square, ठीक है, is equal to two P X plus Q Y plus C Z, ठीक है, प्लस are, या फिर यहां पे कुछ और वैल्यू लिख लेते हैं, सी जेड नहीं, यहां पर लिख लेते हैं आर जेड, यहां पे लिख लेते हैं हम आर जेड, ठीक है, पी जेड P X plus Q Y plus R Z, और यहाँ पे हम लिख लेते हैं इसका मान, यहाँ पर लिख लेते हैं इज प्लस डी, इस तरीके के एक्सप्रेशन में आपको दिया हुआ है, ठीक। और एकमात्र इक्वेशन है, आपको इसी से सॉल्व करने को कह दिया, तो डायरेक्टली आप क्या कर देना, एक्स इक्वल टू डाल देना पी बाय ए, ठीक है। डायरेक्टली क्या कर देना, एक्स इक्वल टू डाल देना पी बाय ए, वाई का मान डालना है तो वाई का मान हो जाएगा क्यू बाय बी, जेड का मान डालना है तो जेड का मान हो जाएगा आर बाय सी। यहां तक समझ में आ गई। एक्सप्रेशन थोड़ा अच्छे से देखिए क्या है, यहां स्क्वायर वाले टर्म है, यहां पर राइट हैंड साइड में मैंने लिखा है टू, और इस टू को बाहर निकालने के बाद मैंने लिखा पी क्यू और आर, एक्स के सामने पी है, पी है, वाई के सामने क्यू है, जेड के सामने आर है, तो एक्स का मान क्या होगा, इसका value P divided by A, Y का वैल्यू क्या हो जाएगा तो Q divided by B, Z का वैल्यू क्या हो जाएगा तो R divided by Z C. बस इतना ही करना है, ठीक। और एग्जाम में फटाफट आपको सॉल्व करना है, तो यही तरीके से आप इसको फटाफट सॉल्व कर सकते हैं। थ्योरी पार्ट मैंने बता दिया, अब ये शॉर्ट ट्रिक को भी आप नोट डाउन करिए। अब वापस समझिए इस सवाल को, यहां से आप इस एक्सप्रेशन को देख पा रहे होंगे, आप इस एक्सप्रेशन को देखेंगे A square plus B square, मैंने कहा टू को कॉमन निकालिए तो ये थ्री ए बनेगा और ये टू बी बनेगा, ठीक, और माइनस का तेरह बनेगा। तो इस तरीके से बन गया, मतलब ए का मान क्या होगा, इसके सामने थ्री है और इसके सामने वन है तो तीन बटा एक, बी का मान क्या होगा, इसके सामने टू है और इसके सामने एक है तो टू बाय एक, मतलब ए का मान थ्री है, बी का मान टू है, वैल्यू कितना हो जाएगा टू प्लस थ्री यानी कि फाइव। क्लियर। अब कुछ सवाल देखिए इस पैटर्न में, यहां आपको दिख रहा है इसका मान निकालना है, ठीक है, यहां एक्सप्रेशन दिया हुआ है, यहां आप देख पा रहे हैं एक्स स्क्वायर के सामने सोलह, वाई स्क्वायर के सामने नौ, जेड के सामने यहां पर चार है, जेड स्क्वायर के सामने, और यहां चौबीस है, तो मैं इसको सोलह एक्स स्क्वायर इस तरीके से लिख सकते हैं, plus nine Y square plus four Z square, और इसमें से मैं टू को बाहर रखूंगा क्योंकि हमारा जो स्टैंडर्ड पैटर्न है शॉर्ट ट्रिक लगाने का उसमें टू बाहर होना चाहिए। तो इस टू में बचा क्या, बारह बचा, तो बारह एक्स अंदर, माइनस इस वाई से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का बारह वाई, इस जेड से मल्टीप्लाई होगा तो बारह जेड, ठीक, और यहां माइनस में सिक्सटी वन है जो कि कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक। तो डायरेक्टली आप एक्स का मान क्या करेंगे, एक्स का मान लिख देंगे बारह डिवाइडेड बाय सोलह, वाई का मान क्या लिख देंगे माइनस बारह डिवाइडेड बाय नौ, जेड का मान क्या लिख देंगे तो बारह डिवाइडेड बाय चार, ठीक। इस फॉर्मेट में आप डायरेक्टली आ सकते हैं। तो ये हो जाएगा एक्स का मान हो जाएगा थ्री बाय फोर, वाई का मान क्या हो जाएगा minus three by minus four by three, और जेड का मान कितना है तो जेड का मान है थ्री, ठीक है। इतना समझ में आ गया। सवाल में निकालना क्या है, X Y plus two Z निकालना है, X Y plus two Z निकालना है हमें। तो एक्स इंटू वाई बताइए क्या है, यहाँ तीन बटा चार दिख रहा है, यहाँ चार बटा तीन दिख रहा है, लेकिन ये माइनस में है प्लस में, मतलब तीन बटे चार को माइनस चार बटे तीन से मल्टीप्लाई करोगे, एक्स वाई को मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एक आएगा, प्लस टू जेड है, टू जेड मतलब two multiplied by three, two multiplied by three करोगे तो यहां पर सिक्स आ जाएगा, सिक्स माइनस वन यानी पांच उत्तर हो गया।
ठीक है, तो फटाफट आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। एक्चुअली ये चीज भी मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा है, इसको आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, आप डायरेक्टली यहाँ पे आ सकते हैं। जो कोएफिशिएंट है उसको आप डिवाइड कर लीजिए, एक्स वाई जेड का मान आ जाएगा, यहाँ से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ पे डायरेक्टली इस सवाल को कैसे सॉल्व करना है, तो आपको बस जो हमने स्टैंडर्ड पैटर्न देखा उसको यहाँ आइडेंटिफाई करना है। आपने देखा ए स्क्वायर यहाँ पे बी स्क्वायर यहाँ पे सिक्सटी फोर सी स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर ठीक था, बी स्क्वायर ठीक था, प्लस सिक्सटी फोर सी स्क्वायर भी ठीक है, लेकिन यहाँ अट्ठा ये जो सोलह सी है वो इस तरफ नहीं होना चाहिए, अगले साइड होना चाहिए। तो यहाँ टू ए प्लस बी तो ठीक था, माइनस सिक्सटीन सी इस तरफ आ जाएगा और प्लस का, प्लस का थ्री जो है दूसरे तरफ जाएगा तो माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक, अब मैं क्या करूँगा, इस टू को बाहर निकालने के लिए यहाँ से भी टू बाहर निकालेंगे तो माइनस का आठ सी होना चाहिए, मतलब यहाँ एक्चुअली इस ब्रैकेट को थोड़ा और एक्सटेंड करके हम यहाँ पर आठ सी कर लेते हैं और टू को इसमें भी कॉमन निकाल लेते हैं इस तरीके से। अब ए का मान क्या होगा, वन हो जाएगा, बी का मान क्या होगा, वन हो जाएगा, सी का मान क्या होगा, माइनस का आठ डिवाइडेड बाय सिक्सटी फोर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ माइनस आठ है, यहाँ सिक्सटी फोर है, तो minus eight divided by sixty four. Value क्या निकालना है उसके ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिए। तो ये क्या हो गया भाई, ये हो गया, इसका वैल्यू हो गया minus of one by eight हो गया। वैल्यू निकालना है फोर ए के घात सात, ए के घात सात तो ए तो वन है, बी क्या है, बी भी वन है, मतलब ए टू द पावर सेवन भी वन होगा और b to the power seven भी वन होगा, प्लस एट मल्टीप्लाइड बाय, अब देखिए माइनस वन बाय एट है, माइनस का जब स्क्वायर लोगे तो पॉजिटिव नंबर आता है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, वन बाय सिक्सटी फोर लिख सकते हैं। तो आठ इसको काटेगा आठ बार, तो पांच सही एक बटा आठ जो है इसका उत्तर हो गया, सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, five one by eight, clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ दिया हुआ है two x square plus y square plus six x minus two x y plus nine equal to zero. आपसे पूछ रहा है four x cube minus of y cube plus x square y square. देखिए मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक के साथ साथ बेसिक अप्रोच भी इसलिए बताया क्योंकि आप इस तरीके के सवाल में शॉर्ट ट्रिक लगाने जाओगे आप फंस जाओगे। ठीक, यहां आपको एक चीज दिखाई दे रहा होगा, यहां पर आपको एक सवाल दिखाई दे रहा होगा, यहां पर आपको दिया हुआ है minus of two x y. Two x y तब आता है जब एक्स स्क्वायर वाला टर्म और वाई स्क्वायर वाले टर्म के साथ ये टू एक्स वाई बना होगा, तभी जाके ये बनना इस तरीके से बन सकता है। तो यहां आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना है क्योंकि यहां अब जो है स्टैंडर्ड पैटर्न में थोड़ा सा यहां पर चेंज हुआ है, तो इस तरीके के सवाल के लिए भी चौकन्ना रहिए। मुझे यहां दिख रहा है यहाँ पे नाइन है जो कि क्या है थ्री थ्री का स्क्वायर होता है, और मुझे यहां दिख रहा है कि two into three into x दिया हुआ है, मतलब two into three into x के साथ यानी कि एक एक्स स्क्वायर इसमें जुड़ेगा तो यह एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर बना देगा। तो इस टू एक्स स्क्वायर को मैं तोड़ लेता हूं दो पार्ट में, पहले एक्स स्क्वायर को यहां भेज देते हैं जो कि सिक्स एक्स के साथ जुड़ेगा और उस नाइन के साथ जुड़ेगा तो परफेक्ट स्क्वायर बना देगा। दूसरा जो एक्स स्क्वायर है उसको आगे भेज देते हैं, जो कि इस वाई के स्क्वायर, वाई स्क्वायर के साथ जुड़ेगा और माइनस टू एक्स वाई के साथ जुड़ेगा, और यहां से आपका एक दूसरा इक्वेशन बन जाएगा जो कि एक्स वाई का परफेक्ट स्क्वायर होगा, ठीक। मतलब कि ये हो गया भाई एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर और ये हो गया एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, ठीक, इज इक्वल टू जीरो। अब ये क्या है तो एक्स बराबर माइनस थ्री और ये क्या है तो एक्स इक्वल टू वाई है, करेक्ट। मतलब x बराबर y बराबर माइनस थ्री लिख सकते हैं कि नहीं, x बराबर y बराबर माइनस थ्री लिख सकते हैं। अब सवाल में जो पूछा है उसको आप निकाल लीजिए। क्या पूछा हुआ है, यहां पूछ रहा है भाई चार इंटू एक्स के घात माइनस तीन, तो च-, x के घात माइनस तीन मतलब माइनस ट्वेंटी सेवन आएगा, जिसमें चार मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एक सौ आठ आएगा, और माइनस ऑफ वाई क्यूब मतलब कि माइनस सत्ताईस, जिसको प्लस में कन्वर्ट करोगे तो प्लस का सत्ताईस आ जाएगा। अब इसका मान क्या है, इसका मान है x square into y square, मतलब तीन का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर भी नौ होता है, माइनस तीन का स्क्वायर एक बार और करोगे नौ आएगा, नौ गुने नौ हो गया एक्स एटी वन। जैसे ही मैं इसको जोड़ दूं, दोनों को जोड़ दूं तो एक सौ आठ प्लस में भी आ रहा है, माइनस एक सौ आठ माइनस में भी आ रहा है, दोनों को जोड़ने पर वैल्यू जीरो आएगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए भी आप रेडी रहिए जहां टू एक्स वाला वाई वाला टर्म है, क्योंकि यहां पर अब जो है एक्स वाई के साथ परफेक्ट स्क्वायर कंबाइन करके बनता है। आगे बढ़ते हैं, A square plus B square plus C square plus सत्ताईस बराबर है six A plus B plus C. तो आपको बताना है वैल्यू क्या है। देखिए सिंपल है, आप यहां पर टू को बाहर रखिए, थ्री ए थ्री बी और थ्री सी को अंदर ले जाइए। तो ए का मान क्या हो गया, थ्री हो गया, बी का मान क्या हो गया, फिर से थ्री हो गया, सी का मान क्या हो गया, फिर से थ्री हो गया। तो थ्री क्यूब, अब वैल्यू क्या निकालना है भाई, थ्री क्यूब निकालना है तो थ्री यानी ए क्यूब निकालना है तो थ्री क्यूब आएगा, बी क्यूब का मतलब फिर से three cube, minus C cube का मतलब फिर से थ्री क्यूब, तो थ्री क्यूब थ्री क्यूब कट गया। थ्री क्यूब का क्यूब रूट निकालना है तो तीन आ जाएगा उत्तर, मतलब ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। यहां तक समझ में आ गई बात। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया हुआ है आपको फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus y square plus two x y. यहां पर आप देख पा रहे हैं कि फोर एक्स वाई वाला टर्म आ गया फिर से, तो फोर एक्स वाई वाले टर्म को क्या किया जाए, आपको समझना होगा। फोर एक्स वाई के लिए यहां पर आपको टू एक्स बनाना होगा, क्योंकि वन के साथ जुड़कर ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक। मतलब मैं एक एक्स स्क्वायर को आगे रख लेता हूं, ठीक है, और इसको मैं जोड़ लेता हूं टू एक्स के साथ। चलिए ठीक है, इसको समझते हैं। अगर यहां पर फोर एक्स स्क्वायर है, चलिए ठीक है, एक एक्स स्क्वायर को टू एक्स के साथ जोड़ लेते हैं और वन के साथ जोड़ लेते हैं, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बन जाएगा। बचा कितना, फोर एक्स स्क्वायर बचा, तो फोर एक्स स्क्वायर को यहां पर जोड़ लेते हैं plus four x y plus y square के साथ। तो दोनों के दोनों परफेक्ट स्क्वायर हो गए कि नहीं हो गए? आप कहोगे सर ये तो हो गया एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा टू एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। तो ये जो है टू एक्स का स्क्वायर ही तो है, टू एक्स का स्क्वायर करोगे तो फोर एक्स स्क्वायर आएगा, टू एक्स वाई करोगे तो टू इंटू टू फोर हो गया और एक्स वाई यानी फोर एक्स वाई आ जाएगा, वाई स्क्वायर यहां पर आ गया इज इक्वल टू जीरो। मतलब एक्स का वैल्यू कितना है, तो एक्स का वैल्यू है माइनस वन।
तो टू एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना है, तो टू एक्स प्लस वाई का वैल्यू है जीरो, मतलब वाई का मान कितना आ जाएगा, वाई का मान आ जाएगा माइनस टू एक्स। तो x का मान वन है, y का मान है माइनस टू एक्स, मतलब टू आ जाएगा। X का मान आ गया माइनस वन, y का मान आ गया माइनस यानी कि टू, तो माइनस वन का स्क्वायर वन होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, वन इंटू टू करोगे तो फोर आ जाएगा, यानी डी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं यहां से नेक्स्ट सवाल देखिए, अब आपसे ये बन जाना चाहिए। यहां पर अब मैं डायरेक्ट कुछ चीजों को लिखूंगा। ए का मान चाहिए तो यहां पर मुझे दिखा थ्री है, लेकिन यहां चार बाहर था। मेरे स्टैंडर्ड पैटर्न में हमने जो देखा है उसमें यहां पर टू अंदर जाना चाहिए, मतलब ये बन जाएगा छह, ये बन जाएगा टू और ये बन जाएगा माइनस का फोर, ठीक। और अब अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो ए का मान डायरेक्टली आप लिख सकते हैं, ए का मान आ जाएगा six divided by nine. B का मान चाहिए तो बी यहां पर टू है, टू डिवाइडेड बाय फोर आ जाएगा। सी का मान चाहिए तो सी डिवाइड यहां पे माइनस चार है, डिवाइड बाय वन आ जाएगा। यहां तक क्लियर। तो सॉल्व करिए भाई इसको, ये बन जाएगा वन बाय टू, ये बन जाएगा टू बाय थ्री, है ना। तो अब इसका वैल्यू क्या निकालना था, हमें निकालना था नाइन ए का वैल्यू और फोर बी का वैल्यू माइनस सी का वैल्यू। तो नाइन ए का मतलब नाइन मल्टीप्लाइड बाय ए करिए two by three, four B का मतलब फोर मल्टीप्लाइड बाय बी करिए यानी आधा, और माइनस सी करिए तो माइनस ऑफ माइनस सी मतलब चार हो जाएगा प्लस में, क्योंकि माइनस सी है ना, तो माइनस ऑफ माइनस फोर होगा तो प्लस फोर आ जाएगा, ठीक। दो से काटोगे तो यहां पर आ जाएगा दो, तीन से काटोगे तो तीन आएगा, थ्री टू जा सिक्स प्लस टू प्लस फोर यानी कितना, तो बारह आ गया, ठीक है, ट्वेल्व आ गया। ये सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर। तो पहले हमें यह समझना होगा कि यहां पर इस तरीके के फॉर्मूले में क्या दिया हुआ है। ये नया पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है, इसको पहले समझ लेते हैं। तो चलिए आइए मैं आपको ले चलता हूं वहां पे, बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है ये सवाल। देखिए एक चीज आपको नोट डाउन करना है कि यहां पर एक फॉर्मूला आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। फॉर्मूला है कि A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A का जो मान होता है ये होता है half into bracket open A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, ठीक है। ये फॉर्मूला है, इसको आप नोट करके रख लीजिए। मैं आपको इसको प्रूफ भी करके दिखा देता हूं, लेकिन पहले आप इसको नोट कर लीजिए, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके ऊपर बहुत सारे सवाल बन सकते हैं और इस फॉर्मूले के बेस पर कुछ क्वेश्चन अभी मैं दिखा, दिखाता हूं आपको। पहले आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। अगर आप ये फॉर्मूला नोट डाउन कर लिए तो कैसे आया इसके बारे में मैं दो मिनट यहां चर्चा कर लेता हूं। जैसे देखिए A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A दिखाई दे रहा है। यदि मैं ऊपर टू मल्टीप्लाई कर दूं, नीचे भी टू मल्टीप्लाई कर दूं तो कोई चेंज नहीं होगा। और ये है आपका A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, यही है। तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड से चालू किया और हम कोशिश करेंगे कि हम राइट हैंड साइड तक पहुंच जाए तो हमारा प्रूफ हो जाएगा, है कि नहीं। अब देखिए मैंने क्या किया, ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दिया और जैसे ही मैंने टू से मल्टीप्लाई किया ऊपर और नीचे तो यहां पर वैल्यू कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये जो टू है अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे, अंदर मल्टीप्लाई करने पर यह बन जाएगा two A square plus two B square plus two C square, है ना। और माइनस टू ए भी आएगा, माइनस टू बी सी भी आएगा और माइनस टू सी ए भी आएगा, होल डिवाइडेड बाय कितना है तो होल डिवाइडेड बाय टू है, ठीक। अब यहां से टू ए बी वाला जो टर्म है, इस टू ए बी वाले टर्म को थोड़ा समझिए। इस टू ए बी में मैं एक ए स्क्वायर और एक बी स्क्वायर को जोड़ लेता हूं, मतलब एक ए स्क्वायर प्लस एक बी स्क्वायर को मैं जोड़ लेता हूं टू ए बी के साथ, ठीक। ये इसको एक ब्रैकेट में हम ले लेते हैं। टू बी सी के साथ मैं लेता हूं एक B square plus C square को ले लेते हैं हम माइनस टू बी सी के साथ। अब देखिए हमने यहां पर दो ए स्क्वायर था, इसमें से एक ए स्क्वायर यहां ले लिया, दो बी स्क्वायर था जिसमें से एक बी स्क्वायर यहां, एक बी स्क्वायर यहां चला गया, दो सी स्क्वायर था उसमें से एक सी स्क्वायर यहां चला गया, तो बचा क्या, एक ए स्क्वायर बचा और एक सी स्क्वायर बचा और लास्ट में ये माइनस टू सी ए बचा। मतलब कि यहां पर plus A square plus C square को एक साथ जो बचा हुआ है इस बचे हुए टू ए सी के साथ जोड़ लेते हैं और ओवरऑल नीचे क्या आएगा तो नीचे में टू आएगा। अब आप इसको एक्सप्रेशंस को देखिए, यहां जो हमें रिजल्ट मिल रहा है वो क्या है, A plus B, A minus B whole square का फॉर्मूला यही तो होता है, A square plus B square minus two A B. तो ये वैल्यू क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर ही तो है। तो अगर आप इसको थोड़ा गौर से देखें तो यहां पर जो वैल्यू फाइनली हमें मिलेगा वो यही मिलेगा कि इज इक्वल टू, ठीक, लास्ट में आप यही लिखेंगे, इसके जगह पे पहले वाले का जगह पे क्या आ जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ जाएगा, है ना, प्लस ये जो सेकंड वाला वैल्यू है ये हो गया आपका बी माइनस सी का होल स्क्वायर, और जो तीसरा वैल्यू है ये हो जाएगा आपका सी माइनस ए का होल स्क्वायर, यही हो रहा है, होल डिवाइडेड बाय टू। क्या अभी आपको समझ में आ गया कि A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A बराबर half into A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर होता है, तो क्यों होता है, यहां तक समझ में आ गई। तो चलिए आते हैं वापस उस सवाल में। इस सवाल में देखिए क्या दिया हुआ था, यहां दिया हुआ था A is equal to nine ninety eight, B is equal to nine ninety nine, C is equal to nine ninety seven. आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. मतलब कुल मिला के क्या करना है, यहां पर आप देख रहे हैं यहां पर 999, देखिए एक्चुअली हमें यहां पर डायरेक्टली आप इतने बड़े-बड़े वैल्यूज डालेंगे तो बहुत बड़ा यहां पर फॉर्मूला आ जाएगा। तो आप इस फॉर्मूले को जानते हैं कि ये होता है half into A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। ये हमने देख लिया अभी अभी, और क्योंकि हमने इसको अभी अभी देख लिया तो अब डायरेक्टली आप यहां पर इसका वैल्यू डाल के सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि 998 और 999 में एक का डिफरेंस होता है, माइनस हो चाहे प्लस हो, इसका स्क्वायर लोगे तो 1 आएगा। बी और सी क्या है, 999 है बी और ये है सी जो कि 997 है, इन दोनों का डिफरेंस हो जाएगा 2, 2 का स्क्वायर करने पर 4 आ जाता है। सी और ए 997, 998, इन दोनों का डिफरेंस 1 होता है, 1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा, होल डिवाइडेड बाय 2 है। तो एक प्लस चार प्लस एक हो गया छह, छह डिवाइडेड बाय दो करोगे तो कितना आएगा, 3 आ जाएगा, तो आंसर जो है 3 है।
क्या यहाँ तक मेरी बातें समझ में आ गई आपको? तो 90 98 और 998, 999, 997 में बस आपको देखना है डिफरेंस, डिफरेंस का स्क्वायर करके डिवाइड बाय 2 कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। बस इतना ही करना है हमें, ठीक। अब देखिए ये अगेन यहाँ से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पैटर्न है, इसको आप थोड़ा आप रिजल्ट समझिए कि अभी हमने जो दो चीजें पढ़ी, पहले हमने क्या देखा, पहले हमने A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, इसके ऊपर फॉर्मूला देखा अभी। और उसके भी पहले हमने क्या देखा, उसके भी पहले हमने देखा था कि जब capital A square plus capital B square plus capital C square equal to zero होता है, उस कंडीशन में A is equal to zero, B is equal to zero और C is equal to zero होता है। दोनों चीजों को आप कंबाइन कर लेते हैं। मैं कह रहा हूँ हमने देखा A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A is equal to, ये फॉर्मूला होता है half into A minus B का square plus B minus C का स्क्वायर प्लस सी माइनस ए का स्क्वायर। इसके पहले मैंने क्या, हमने क्या सीखा था, हमने देखा था यहाँ पर इस वाले वैल्यू को कि जब यहाँ पर capital A square plus capital B square plus capital C square zero होता है तो ए भी जीरो होगा, बी भी जीरो होगा, सी भी जीरो होगा, ये हमने देखा। अब इन दोनों को कंबाइन करिए, इसको कंबाइन कर लेते हैं और साथ में इसको कंबाइन कर लेते हैं ये वाली चीज को, ठीक। तो देखिए सवाल में, किसी भी सवाल में जब आपको दिया हुआ है, जब भी आपको दिया हुआ है, इस आप रिजल्ट को याद रखिए, इस रिजल्ट को आप याद रखिए। जब A square plus B square plus C square is equal to A B plus B C plus C A दिया हुआ है, जब ऐसा दिया हुआ है तो रिजल्ट क्या होता है, रिजल्ट होता है भाई A is equal to B is equal to C होता है, A is equal to B is equal to C होता है। क्यों हुआ, अब यहाँ पर आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं मुझसे, क्योंकि देखिए जब भी इस तरीके का एक्सप्रेशन दिया, इसका सॉल्यूशन मैं यहाँ से बता देता हूँ ऐसा क्यों है। तो इसका मतलब यही हुआ कि A square plus B square plus C square minus का ए बी माइनस का बी सी माइनस का C A is equal to zero, इसका मतलब यही हुआ। और इसका फॉर्मूला हमने क्या देखा, इसका फॉर्मूला देखा half into A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर बराबर कितना है, तो जीरो है। और अभी अभी आपने ये चीजों को समझ के रखा है कि जब भी कभी, जब भी कभी इस तरीके का एक्सप्रेशन होता है कि A square plus B square plus C square बराबर जीरो है, तो ए भी जीरो होता है, बी भी जीरो होता है, सी भी जीरो होता है। अब इस चीज को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जब हमने दे दिया A square plus B square plus C square is equal to इतना, दूसरे तरफ लाओगे तो A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C होगा, और इसका मान ये होता है। मतलब अगर ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, तो ये भी जीरो होना चाहिए, ये भी जीरो होना चाहिए, ये भी जीरो होना चाहिए। अगर ये जीरो है, अगर ये जीरो है तो ए माइनस बी जीरो होगा, यानी ए इक्वल टू बी होगा कि नहीं होगा। अगर ये जीरो है तो बी माइनस सी जीरो होगा, यानी B is equal to C हो जाएगा। अगर ये जीरो है तो सी माइनस ए जीरो का मतलब C is equal to A हो जाएगा, यानी ए बराबर बी है, बी बराबर सी है, सी बराबर ए है, तो क्या ये रिजल्ट ऐसा होगा कि नहीं होगा, समझ में आ गया यहाँ पर। तो डायरेक्ट रिजल्ट आप याद रखेंगे, इस चीज की कोई आवश्यकता नहीं है, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है, बस आप रिजल्ट याद रखिए। A square plus B square plus C square is equal to A B plus B C plus C A, कहीं भी दिखा डायरेक्टली डाल देंगे A is equal to B is equal to C, इतना ही बस हमें करना है, ठीक। चलिए अब चलते हैं यहां पर, समझते हैं ये जो फॉर्मूलेज हमने यहां पे लिखा है इसको यहां पर देखिए, A square plus B square plus C square is equal to A B plus B C plus C A दिया कि नहीं दिया? तो ए बराबर बी बराबर सी हो जाएगा, जैसे ही बराबर हो गया तो सी ए है, ये भी तो सी और सी होगा, मतलब यहां से वैल्यू टू आ जाएगा। अगर यहाँ ए है तो ये भी तो ए और ए होगा, यानी टू ए हो गया तो वैल्यू टू आ जाएगा। अगर ये सी प्लस ए है, नीचे बी है तो ये भी बी और बी के बराबर ही है, मतलब टू बी आएगा तो टू हो गया, two plus two plus two कितना, सिक्स। क्लियर? तो जब भी इस तरीके का एक्सप्रेशन दिखे A square plus B square plus C square is equal to A B plus B C plus C A, directly क्या कर देना, A is equal to B is equal to C डाल देना, ठीक। क्या करना है अब यहां पर समझ में आ रहा है, A square plus B square plus C square बराबर A B plus B C plus C A, तो क्या करेंगे, इक्वल कर देंगे। अब जैसे ही आपने इक्वल कर दिया तो क्या कट रहा है यहां पर, सी प्लस ए है, बी प्लस ए दोनों कटेगा तो वन आएगा, plus B plus A C है और divided by A plus B यहां पर भी वन आएगा, प्लस यहां पर सी प्लस ए और बी प्लस सी दोनों इक्वल है तो वन आएगा। पहले ब्रैकेट में थ्री आ रहा है, ये ए बाय बी वन हो गया, बी बाय सी वन हो गया, सी बाय सी वन हो गया, मतलब one plus one plus one दूसरे ब्रैकेट में भी आ गया, तो थ्री मल्टीप्लाइड बाय थ्री कितना हो गया, आप कहेंगे नाइन, तो सी हो गया भाई इसका सही उत्तर। यहां तक समझ में आ गया। चलिए अब यहां से आपको एक नए फॉर्मूले की ओर लेके चलते हैं, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले के ऊपर बहुत सारे सवाल बन सकते हैं, तो पहले मैं आपको यहां पर इस फॉर्मूले को कैसे यूज करना है, इसका क्या फॉर्मूला है वो देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम आएंगे वापस यहां पे, ठीक। A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, इसका फॉर्मूला आप लोग नोट करेंगे, ठीक। तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का जो फॉर्मूला होता है ये होता है A plus B plus C, और अभी अभी जिसके बारे में हमने चर्चा किया वो आता है यहां पे आगे, जो कि है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक, ये फॉर्मूला आता है। अब जैसे ही मैंने देखा कि भाई यहां A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A है, तो क्या मैं इस फॉर्मूले को इस तरीके से भी तो लिख सकता हूं। तो पहला फॉर्मूला इस तरीके से आप लिख सकते हैं, सेकेंड फॉर्मूला ऐसा भी हो सकता है कि A cube plus B cube plus C cube, ठीक है, माइनस थ्री ए बी सी को इस तरीके से भी लिखा जा सकता है कि half into A plus B plus C, और क्योंकि इसका वैल्यू क्या होता है half into A minus B का होल स्क्वायर, तो वही चीज यहां लिखेंगे ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। इस तरीके से आप इसको तोड़ के लिख सकते हैं। बात समझ में आ गई? तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला दो तरीके से आप लिख सकते हैं, या तो ऐसा लिखिए A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C, या इसी चीज को ऐसा भी लिखा जा सकता है half into A plus B plus C into A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। तो ये दोनों फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, कभी इसको यूज करना होता है कभी इसको यूज करना होता है, depending upon the question हम इसको यूज करेंगे या फिर इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो चलिए वापस चलते हैं यहां पर। तो यहां से समझिए क्या दिया हुआ है, a is equal to B इतना दिया है, सी इतना दिया है, तो क्या आप इसका वैल्यू निकाल सकते हैं? इसका वैल्यू होता है भाई half multiplied by A plus B plus C into यहां ब्रैकेट में आ जाएगा ए माइनस बी का whole square plus B minus C का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस सी माइनस ए का होल स्क्वायर। मैंने क्यों इसको यूज किया इसको समझिए। मैंने इसलिए इसको यूज किया है भाई क्योंकि यहाँ 333, 333 दो वैल्यूज है, तो ए माइनस बी तो भैया जीरो हो गया, और बी माइनस सी करोगे तो 333, 334 का डिफरेंस होगा जो कि 1 आ जाएगा, और यहां से भी थ्री सी माइनस ए करोगे तो 334 और ए का डिफरेंस जो कि 333 है जो कि 1 हो जाएगा। तो इस सेकेंड ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू आया वो केवल 2 आया। पहले ब्रैकेट की यदि मैं बात करूं तो a plus B plus C है, 333 प्लस 333 प्लस 334 करोगे तो 1000 आ जाएगा, और यहां पर मल्टीप्लाइड बाय हाफ है। तो देखिए कितना आसान है सेकेंड फॉर्मूले से यूज करना, क्योंकि यहां डिफरेंस मैंने इसलिए लिया क्योंकि वैल्यूज जो है वो बहुत बड़े-बड़े वैल्यूज है, इनके बीच का डिफरेंस छोटा-छोटा है, तो डिफरेंस के ऊपर काम करिए, ज्यादा आसान होगा। जब कोई ऐसा इक्वेशन मिले जो कि A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A से रिलेटेड होगा तो उसको यूज करेंगे, ठीक। तो ये दो और ये दो कट गया, मतलब यहां से जो वैल्यू है ये 1000 आ जाएगा, ठीक। 1000 is the correct answer, A इस सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? अब यहां से इसका बताइए वैल्यू क्या आएगा। हमको जो वैल्यू निकालना है वो बहुत आसान सा ही है। अगर आप इस चीज को देखें तो हमको जो निकालना है वो है 2 मल्टीप्लाइड बाय इस ब्रैकेट में से, इसमें से 2 कॉमन निकाल लीजिए, तो क्या बचा A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, यही निकालना है। और यहां से आप देख पा रहे होंगे कि ए बी सी का जो वैल्यू है 299 है, 298 है, 297 है। तो आप देखिए यहां जो वैल्यूज है वो काफी करीब है। तो यहां क्या करेंगे, 2 multiplied by A plus B plus C. अब A plus B plus C क्या है, ये 300 में एक छोटा है, ये 300 में दो छोटा है, ये 300 में तीन छोटा है, तो तीनों को जोड़ोगे तो 900 में 6 छोटा हो जाएंगे। 900 में 6 छोटे का मतलब 894। क्या आप इस बात से सहमत हैं? मैंने कहा इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है A plus B plus C into bracket में आ जाता है ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, यही होता है फॉर्मूला। और यहां हाफ लग जाता है पीछे नीचे आधा, ठीक। तो एक्चुअली यहां पर 2 तो पहले से ही था, इस हाफ को काट लेगा, लेकिन ये जो a plus B plus C है इसको कैसे कैलकुलेट किया जाए, इतने बड़े वैल्यूज है ना 299, 298, 297। तो मैं ये क्या कह रहा हूं, इनको जोड़ने से बढ़िया आप ये समझिए कि एक वैल्यू 300 में एक छोटा है तो 300 माइनस एक होगा, दूसरा 300 माइनस टू है, तीसरा 300 माइनस थ्री है, तो तीनों को जोड़ने पर 900 में 6 कम होगा, 900 में 6 कम करने का मतलब 894, ठीक। अब इस सेकेंड ब्रैकेट की बात करते हैं तो ए और बी का डिफरेंस कितने का है, 1 का, तो 1 का स्क्वायर आएगा 1। बी और सी का डिफरेंस कितना है, 1 का, तो 1 का स्क्वायर आ जाएगा 1। सी और ए का डिफरेंस कितना है, 2 का, तो 2 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, तो 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4।
दो से दो कट गया, तो 894 में आपको बस चार मल्टीप्लाई करना है, छह मल्टीप्लाई करना है, यही हमारा उत्तर होगा। तो यूनिट डिजिट चार आना चाहिए, दो ऑप्शन है, चलिए पूरा सॉल्व कर लेते हैं। तो यहां पर आ जाएगा चार चौबीस, fifty four plus two fifty six, forty eight plus five fifty three, तो फाइव थ्री सिक्स फोर आ रहा है। तो ये सवाल का सही उत्तर हो जाएगा सी। ठीक है, आशा करता हूं इस तरीके के क्वेश्चन कैसे हैंडल करने हैं आपको समझ में आने लगे होंगे। अब यहां से मैं आपको इस फॉर्मूले से थोड़ा सा अब आगे लेकर चलता हूं। यहां पर आपको थ्री एक्स माइनस वन का whole cube plus four x minus three का whole cube plus two x plus one का होल क्यूब बराबर दिया हुआ है three into three x minus one, four x minus three और टू एक्स प्लस वन, और दिया है x बराबर वन बाय थ्री नहीं है तो x का मान क्या है ये हमको बताना है। चलिए इसको थोड़ा समझते हैं। ठीक, यहां पर जो फॉर्मूलेज हमने देखे, यहां पर जो फॉर्मूलेज हमने देखे इसमें दो चीजें दी है कि ये बराबर a plus B plus C भी होता है multiplied by a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a होता है। साथ में आपको यहां पर यह भी दिया है कि ये जो वैल्यू है इसके बराबर होता है कि a plus B plus C into a minus b whole square या b minus c whole square या c minus a whole square है। ठीक, तो मैं यहां से एक रिजल्ट लिखूंगा, इस रिजल्ट को आप नोट डाउन करके रखेंगे। ठीक है, इस रिजल्ट को आप नोट डाउन करके रखेंगे। यदि, ठीक है, इफ आप लिखेंगे if a plus B plus C is equal to zero, या फिर और आप लिखेंगे कि a is equal to b is equal to c, दोनों में से कुछ भी एक हो गया, या तो a plus b plus c is equal to zero हो गया या a is equal to b is equal to c, दोनों में से कोई भी एक वैल्यू हो गया। तो a plus b plus c zero का मतलब ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, और अगर a is equal to b is equal to c हो गया तो ये जीरो हो जाएगा। मतलब दोनों ही केस में ये राइट हैंड साइड जो है पूरा का पूरा जीरो हो गया। मतलब क्या हम ये लिख सकते हैं ऐसे केस में कि a cube plus b cube plus c cube, तो क्या हो जाएगा, देन आप लिख सकते हैं कि a cube plus b cube plus c cube minus three A B C का जो वैल्यू है ये जीरो हो जाएगा। या आप इसको दूसरे तरफ भेज सकते हैं थ्री ए बी सी को, तो यहां से वैल्यू आ जाएगा equal to three A B C is equal to three A B C. ठीक, यहां तक समझ में आ गई बात है। तो अगर a plus b plus c is equal to zero हो गया और a is equal to b is equal to c हो गया, तो यहां से a cube plus b cube plus c cube का वैल्यू होता है ए क्यूब, यानी थ्री ए बी सी हो जाता है इसका वैल्यू। कब? जब या तो a plus b plus c equal to zero हो या a is equal to b is equal to c दिया हो, दोनों में से कोई एक कंडीशन। ठीक, अब यहां से इसको समझिए, यहां से अगर रिवर्स दिया हुआ है, यदि इफ दिया हुआ है अगर a cube plus b cube plus c cube is equal to three A B C दिया हुआ है, ऐसे कंडीशन में दो रिजल्ट होता है। देन या तो पहला कंडीशन हो सकता है कि a plus B plus C is equal to zero होगा, और दूसरा कंडीशन हो सकता है कि a is equal to b is equal to c होगा। दोनों में से कोई एक कंडीशन सच हो सकता है, दोनों कंडीशन सही हो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। तो या तो ये होगा और लिखा है तो या तो ये भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी एक चीज संभव हो सकता है, ठीक। अब यदि आपको दे दिया जाए कि A B C are positive integer, ठीक है, अगर आपको दे दिया जाए A B C positive integer है, A comma B comma C क्या है, पॉजिटिव इंटीजर्स है, पॉजिटिव इंटीजर्स या पॉजिटिव नंबर्स भी आप लिख सकते हैं, यानी धनात्मक अंक है। धनात्मक अंक यानी धनात्मक संख्याएं यदि दे, दे दी गई तो क्या किसी तीन धनात्मक संख्याओं को जोड़ने से जीरो हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में, ऐसे कंडीशन में क्या होगा, हमेशा a is equal to b is equal to c होगा। या अभी कभी इस तरीके का सवाल आपको दे दिया जाए कि ये जो है डिफरेंट इंटीजर्स है, मतलब ए बी सी क्या है, A B C are different numbers, different numbers, इस तरीके का लैंग्वेज अगर सवाल में यूज कर ले तो क्या कभी a plus B plus C हो सकता है इक्वल? नहीं हो सकता। उस केस में आपको यहां जाना पड़ेगा कि एक मात्र संभव मान है कि a plus B plus C जो है ये जीरो हो। तो इस तरीके से आप इन सवालों को लगा सकते हैं। तो कभी भी a cube plus B cube plus C cube दे दे तो यहां से आप ये चीज यूज कर लेना कि या तो a is equal a plus B plus C zero होगा या a, a is equal to b is equal to c, दोनों में से कोई एक चीज सच होगा। तो आइए वापस चलते हैं यहां पर, इस सवाल को देखिए, इसका क्यूब दिया है, इसका क्यूब दिया है और इसका क्यूब दिया है। आगे क्या किया, थ्री में इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब इसने सीधे सीधे यही लिखा है कि a cube plus B cube plus C cube जो है ये थ्री ए बी सी के बराबर होता है। मतलब या तो a plus B plus C is equal to zero होगा या तो a बराबर b बराबर c होगा। तो पहले हम क्या कर सकते हैं, पहले हम ये देख लेंगे कि क्या a plus B plus C बराबर जीरो आ रहा है। तो a क्या है हमारा three x minus one, b क्या है तो four x minus three, c क्या है तो टू एक्स प्लस वन। ये तीनों जीरो होने चाहिए, पहला condition. Three x plus four x seven x हो गया, प्लस टू एक्स करोगे तो नाइन एक्स आएगा। माइनस वन माइनस थ्री यानी माइनस वन और माइनस प्लस वन तो कट गया, माइनस थ्री आ रहा है इक्वल टू जीरो, मतलब नाइन एक्स बराबर थ्री है, तो x का मान क्या हो जाएगा, इसको काटोगे थ्री से तो वन बाय थ्री आ रहा है। तो आंसर क्या आना चाहिए था, x equal to one by three आना चाहिए था। लेकिन आप यहां पर देखिए एग्जामिनर ने क्या किया है, x बराबर वन बाय थ्री नहीं है किया, मतलब a plus B plus C तो जीरो नहीं होगा, ये वाला जो कंडीशन है ये नहीं है सही। मतलब अब एकमात्र चारा यही बचता है कि आप a is equal to b is equal to c कर लें, दोनों में से कोई भी एक कर लीजिए, यानी कि तीनों में से कोई भी एक, या तो आप a equal to be करिए या b equal to c या c equal to, तीनों से एक ही उत्तर आएगा।
तो यदि मैं इन दोनों को इक्वल कर लूं तो क्या आएगा, थ्री एक्स माइनस वन बराबर हो जाएगा फोर एक्स माइनस थ्री, ठीक है। थ्री एक्स माइनस वन बराबर हो जाएगा फोर एक्स माइनस थ्री, मतलब एक्स बराबर हो जाएगा थ्री माइनस वन, यानी एक्स का मान हो गया टू। एक्स का मान क्या हो गया टू, तो डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार और इस सवाल को देखिए, x minus three, x minus five whole cube plus x minus six whole cube plus x minus सात होल क्यूब बराबर थ्री इंटू एक्स माइनस पांच है और एक्स माइनस छह और एक्स माइनस सात है। तो इसमें दो कंडीशन बनती है, या तो इन तीनों का सम जीरो होगा या तीनों इक्वल होंगे। अब इक्वल तो दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि x minus पांच और एक्स माइनस छह को इक्वल करूं तो माइनस पांच बराबर माइनस छह हो जा रहा है, मतलब ये तो संभव नहीं है। तो तीनों का सम जीरो होगा, मतलब तीनों को अगर मैं जोड़ दूं तो x plus x plus x हो गया थ्री एक्स, माइनस पांच माइनस छह माइनस सात करोगे तो माइनस अट्ठारह इक्वल टू जीरो होगा, मतलब थ्री एक्स बराबर अट्ठारह आ रहा है या एक्स बराबर छह आ जाएगा। एक्स बराबर कितना होगा, एक्स बराबर सिक्स आ जाएगा इसको काटने पर, ठीक। तो एक्स का मान क्या है, छह हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया हुआ है कि five x cube, five x minus three का whole cube plus two x plus five का होल क्यूब प्लस सत्ताईस into four minus three x बराबर है, यहां पर नौ बाहर है और यहां थ्री माइनस फोर एक्स है, साथ में टू एक्स प्लस फाइव है और थ्री एक्स माइनस ऑफ फोर बाहर, इस तरीके से दिया हुआ है। तो देखिए समझते हैं इसको एक बार। आप इस चीज को फिर से देखेंगे तो यहाँ फाइव एक्स माइनस थ्री दिया है और यहाँ थ्री माइनस फाइव एक्स दिया है, रिवर्स कर लिया है। और यहाँ पे फोर एक्स माइनस थ्री एक्स है तो यहाँ पे थ्री एक्स माइनस फोर कर दिया, तो यहाँ पर भी रिवर्स कर लिया। मतलब हमें या तो इधर रिवर्स करना पड़ेगा या तो इधर रिवर्स करना पड़ेगा, दोनों जगह से आप इसको इस तरीके से नहीं लिख सकते। तो चलिए अगर मैं इसको यहाँ पे रिवर्स करूं तो वैल्यू इस तरीके से दिखेगा थ्री माइनस फाइव एक्स। एक्चुअली यहाँ पर रिवर्स करना संभव नहीं है क्योंकि ये माइनस में हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा, तो हम यहीं पे रिवर्स कर लेंगे कि इसको फाइव एक्स माइनस थ्री का होल क्यूब लिख रहने देते हैं, प्लस दूसरा वाला आ जाएगा टू एक्स प्लस फाइव का होल क्यूब। तीसरे वाले की यदि मैं बात करूं तो सत्ताईस बाहर है, बाहर नहीं हो सकता, इसको अंदर भेजना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा बारह माइनस ऑफ नाइन एक्स का होल क्यूब, ठीक है, क्योंकि a cube plus b cube plus c cube होता है, तो ये सी जो है सत्ताईस जो है तीन का क्यूब है, तो इसको अंदर भेजेंगे तो तीन एक बार मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक। इज इक्वल टू, अब यहां से इस थ्री में से एक थ्री को मैं इसके अंदर भेजूंगा और जो थ्री माइनस फाइव एक्स था इसको रिवर्स कर लेते हैं, क्योंकि ये फाइव एक्स माइनस थ्री था तो इसको भी मैं रिवर्स कर लेता हूं फाइव एक्स माइनस थ्री में।
सेकेंड वाले में कोई चेंज नहीं है, टू एक्स प्लस वन ही होगा, टू एक्स प्लस फाइव ही होगा, ठीक। और तीसरे वाले की यदि मैं बात करूं तो अगर मैंने इसको रिवर्स किया, इसको भी रिवर्स करना पड़ेगा, क्योंकि माइनस वन माइनस वन दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है। एक बार माइनस वन इसको रिवर्स करेगा, दूसरा माइनस वन इसको रिवर्स करेगा, तो एक्चुअली यहां चार माइनस थ्री एक्स होना चाहिए। बट एक नौ का थ्री यहां मैंने भेजा तो दूसरे थ्री को कहां भेजा, तो इसके अंदर मल्टीप्लाई करने के लिए, तो एक्चुअली ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा बारह माइनस नाइन एक्स, ठीक। तो आप इस चीज को फिर से देखिए कि यहां पर जो वैल्यूज दिए हैं वो कहीं ना कहीं यही दिया है, A cube plus B cube plus C cube बराबर है three into A B C, मतलब इसका सम बराबर जीरो होना चाहिए A plus B plus C का। तो five x plus two x plus nine x कर लीजिए, five x plus two x minus nine x आएगा, और प्लस में यहां पर आ जाएगा माइनस का थ्री प्लस का पांच और प्लस का बारह इक्वल टू जीरो। तो ये माइनस कितना हो गया, माइनस टू एक्स आएगा यहां से, और ये बन जाएगा आपका पांच प्लस बारह यानी सत्रह, सत्रह माइनस तीन करोगे तो प्लस का चौदह आएगा इज इक्वल टू जीरो। तो टू एक्स बराबर चौदह है तो एक्स बराबर सात आ जाएगा, मतलब एक्स का मान सेवन है। आपको निकालना क्या है, टू एक्स प्लस वन का मान निकालना है, और टू एक्स का प्लस वन का मान में एक्स इक्वल टू टू डालोगे तो ये बन जाएगा भाई चौदह प्लस एक, चौदह प्लस एक जो कि कितना हो गया पंद्रह, ठीक है। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस पैटर्न का सवाल अब आपसे बन जाना चाहिए, क्योंकि यहां दिया है five x plus one x minus three whole cube और यहां पर लास्ट में दिया हुआ है आठ है। अब देखिए आठ देखते साथ आपको समझ में आना चाहिए कि ये आठ जो है ये तो बाहर कैसे रह सकता है, इसको अंदर हमें भेजना होगा। मतलब ये जो है कहीं ना कहीं वैल्यू जो है टू क्यूब है, तो ये six x minus six x minus eight का होल क्यूब होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप आगे वाले वैल्यू को देखें तो यहाँ सिक्स नहीं हो सकता, यहाँ थ्री ही रहता है, तो टू कहाँ जाएगा, तो टू इसमें अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये जो तीसरा वैल्यू है यहाँ पर सिक्स एक्स माइनस एट होना चाहिए, ठीक। अब आप यहां से अप्लाई करेंगे A plus B plus C, पहले अगर उसको देख लेते हैं, अगर वो सेटिस्फाई हो रहा है तो आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, फिर A is equal to B is equal to C की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो अगर मैं तीनों को जोड़ दूं तो five x plus one, five x plus one plus x minus three plus last वाला है सिक्स एक्स माइनस एट, इसका वैल्यू जीरो होना चाहिए। जब भी आपने देखा A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी है तो A plus B plus C zero होता है, या फिर A is equal to B is equal to C, दोनों में से कोई एक चीज। तो इसको यदि जोड़ देंगे तो five x plus x plus six हो जाएगा बारह का एक्स, माइनस का तीन माइनस का आठ है तो माइनस का ग्यारह हो गया, प्लस का एक है तो माइनस का दस हो जाएगा, इक्वल टू जीरो है। मतलब एक्स का वैल्यू कितना हो गया दस बटा बारह, जिसको काट कर हम लिख सकते हैं फाइव बाई सिक्स से, ठीक। Five by six is the correct answer, A जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है।
चलिए अब यहां से सवालों को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहां से अब डायरेक्ट फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन है। आप लोग देख रहे हैं A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, नीचे क्या है A square plus B square plus C square minus A B C minus A B minus B C minus C. तो आपके दिमाग में ये फॉर्मूला छपा हुआ रहना चाहिए कि भाई A cube plus B cube plus C cube minus three A B C जो है इसका वैल्यू होता है A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. इससे ये हो रहा है कि अगर आप इसमें देखें तो नीचे जो वैल्यू है ये कहीं ना कहीं यही आ गया A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. तो एक्चुअली इसका ओवरऑल जो वैल्यू बचेगा वो कुछ और नहीं बल्कि A plus B plus C बचेगा। और इसमें आपको कुछ नहीं करना है, इन तीनों वैल्यूज को जोड़ देना है, क्योंकि यहां जो फॉर्मूला लगेगा उसमें A plus B plus C multiplied by ये फैक्टर होगा, तो ये पूरा का पूरा कट जाएगा, बचेगा केवल A plus B plus C, जो कि हो गया दस प्लस बीस प्लस तीस यानी कि साठ हो गया। Sixty is the correct answer. ठीक है, सी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब देखिए भाई दो फॉर्मूलेज हैं, इन दोनों फॉर्मूले को कंबाइन करके बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। कौन कौन सा फॉर्मूला? एक है a plus B plus C के होल स्क्वायर का फॉर्मूला, जो कि हमने इसी वीडियो में पढ़ा। तो पहला फॉर्मूला जो है वो है भाई a plus B plus C के होल स्क्वायर का फॉर्मूला। ठीक है, तो इसको आप नोट कर लेंगे कि ये दोनों फॉर्मूले को कंबाइन करके बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। पहला है भाई ये वाला formula a plus B plus C के होल स्क्वायर का फॉर्मूला, जो कि है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. इस फॉर्मूले को कंबाइन कर देता है किसके साथ? साथ में इसके साथ। ठीक है, तो जो हमने यहां पर पढ़ा है इस, इसके साथ ये कंबाइन हो जाता है। ठीक है, ये वाले फॉर्मूले के साथ कि a cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर है A plus B plus C into यहां पर दिया हुआ है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C, क्योंकि A plus B plus C के होल स्क्वायर के फॉर्मूले में A square plus B square plus C square भी होता है, plus twice of A B plus B C plus C A होता है। ठीक, और आपको कभी-कभी इसका वैल्यू पूछने को पूछता है और कभी-कभी इसमें से कोई दो वैल्यू दे देगा, मतलब A plus B plus C दे देगा, A square plus B square plus C square दे देगा। तो इस तीसरे वाले वैल्यू को निकालना कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि हमारे पास a plus B plus C के होल स्क्वायर का फॉर्मूला है। ठीक, तो इन दोनों को कंबाइन करके बहुत सारे सवाल बनते हैं। तो कुछ सवाल यहां पर देख लेते हैं। जैसे कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है x square plus Y square plus Z square equal to five twenty five और X Y plus Y Z plus Z X का वैल्यू दिया हुआ है पचास, और आपको क्या निकालना है x plus Y plus Z. तो देखिए इन तीन चीजों में से कोई भी दो चीज दिया हुआ है तो तीसरा चीज निकाला जा सकता है, क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला है भाई x plus Y plus Z का होल स्क्वायर का। ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है x square plus Y square plus Z square, ठीक है, plus two into X Y plus Y Z plus Z X. ठीक है, इसका फॉर्मूला हमारे पास है। तो अगर मैं यहां पर वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करूं, x square plus Y square plus Z square क्या है, ये है फाइव ट्वेंटी फाइव, पांच सौ पच्चीस। ठीक, और plus two into X Y plus Y Z plus Z X क्या है, तो X Y plus Y Z plus Z X है पचास, तो यहाँ पर पचास से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, तो फाइव ट्वेंटी फाइव प्लस इतना करने पर कितना आ जाएगा, सौ जोड़ने पर सिक्स ट्वेंटी फाइव आएगा। ये क्या है, तो भाई ये है x plus Y plus Z का होल स्क्वायर, ठीक है। और अगर ये x plus Y plus Z का होल स्क्वायर है तो x plus Y plus Z का जो वैल्यू है वो क्या हो सकता है, वो या तो पच्चीस हो सकता है क्योंकि पच्चीस का स्क्वायर है, या अगर माइनस पच्चीस दिया तो एक्चुअली ट्वेंटी फाइव स्क्वायर है ये, तो प्लस और माइनस पच्चीस दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए, बोथ ए प्लस बी हो जाएगा। तो इसी तरीके के, ठीक है, फॉर्मूले को, यानी कि डायरेक्टली अगर आपको यूज करना है x plus Y plus Z में से, या x plus Y plus Z, x square plus Y square plus Z square, या x Y Y Z Z X, इन तीन वैल्यूज में से कोई भी दो वैल्यू दिया है तो उसमें से तीसरा वैल्यू कैसे निकालना है, उसके लिए डायरेक्ट कुछ रिजल्ट्स आप नोट डाउन करके रखिए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, तो मैं यहां पर इसी फॉर्मूले को थोड़ा सा और मॉडिफाई करके लिख लेता हूं आप लोग के सामने कि यहां से अगर तीन फॉर्मूलेज बनते हैं, पहला तो फॉर्मूला ये है, तो तीन फॉर्मूलेज आप यहां नोट डाउन कर लेंगे। पहला फॉर्मूला आप नोट डाउन करिए कि a plus B plus C का मान निकालना है, तो ये हो जाता है स्क्वायर रूट ऑफ किसका, तो a square plus B square plus C square, ठीक है, plus two A B plus B C plus C A का, ठीक, ये आप सीख गए। दूसरी बात, अगर आपको निकालना है A square plus B square plus C square, A square plus B square plus C square निकालना है, तो भाई इसको रीअरेंज किया जा सकता है ना, क्योंकि आप देख रहे हैं आपके पास अगर A square plus B square plus C square निकालना है तो मैं इस two A B plus B C plus C A को दूसरे तरफ भेज सकता हूं। ये हो जाएगा A plus B plus C का होल स्क्वायर माइनस का two into A B plus B C plus C A. Clear है? इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं इस फॉर्मूले को। अगर आपके पास a plus B plus C का होल वैल्यू दे दिया, a b plus B C plus C A दे दिया, तो a square plus B square plus C square निकालने की क्या बड़ी बात है। इसका स्क्वायर करके माइनस ट्वाइस इसका कर लीजिए, जो वैल्यू आएगा वो इसका स्क्वायर हो जाएगा a square plus B square plus C square का। तीसरा फॉर्मूला, यदि आपसे पूछा जाए कि भाई, भाई बताइए a b plus B C plus C A का वैल्यू क्या है, A B plus B C plus C A का वैल्यू क्या है, तो इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि A B plus B C plus C A क्या होगा, यहां A plus B plus C whole square है, ठीक है। इसमें मैं क्या कर लूंगा, माइनस ऑफ ये वाले पार्ट को दूसरे तरफ भेज देते तो minus of A square plus B square plus C square हो जाएगा, ठीक है, और होल डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा। क्लियर? तो यहां से आपको अगर A B plus B C plus C A निकालना है, A plus B plus C का वैल्यू दिया है, A square plus B square का प्लस सी स्क्वायर का वैल्यू दिया है, तो A B plus A plus B plus C का होल स्क्वायर कर लीजिए और A square plus B square plus C square को इसमें से घटा दीजिए, डिवाइडेड बाय टू कर लीजिए, ठीक। चलिए अब समझते हैं कुछ इस पैटर्न के सवालों को। जैसे यहां दिया हुआ है A square plus B square plus C square twenty one है और A B A plus B plus C दिया हुआ है और A B plus B C plus C A निकालना है, तो A B plus B C plus C A निकालने का कोई बड़ी बात नहीं है। डायरेक्टली क्या करना है, इसका सात है तो सात का स्क्वायर करेंगे, माइनस का इक्कीस कर देंगे, डिवाइडेड बाय टू कर लेंगे। क्लियर? बस इतना ही करना है। फोर्टी नाइन Minus twenty one divided by two. बस पेन इतना ही चलाना है एग्जाम में आपको, ये भी नहीं करना है, ये मैंने आपको समझाने के तौर पे लिखा है। डायरेक्टली आपके दिमाग में फॉर्मूला छपा होना चाहिए, सात का square forty nine minus twenty one करोगे ट्वेंटी एट आएगा, डिवाइडेड बाय टू कितना हो गया तो चौदह हो गया, ठीक। बस इतना ही चलाना है पेन एग्जाम में। तो ये फॉर्मूलेज जो मैंने आपको लिखा है ये आपके दिमाग में छपे होने, तो directly A plus B plus C लिखा था, सात का स्क्वायर किया फोर्टी नाइन आ गया, माइनस इसका स्क्वायर दिया हुआ था, इन तीनों का स्क्वायर का सम ट्वेंटी वन था, दोनों को घटाया तो कितना आ गया, दोनों को घटाने पर वैल्यू आ रहा है ट्वेंटी एट, डिवाइड बाय टू करिए तो फोर्टी, फोर्टीन आ जाएगा इसका वैल्यू, ठीक। समझ में आ रहा है इसको कैसे सॉल्व करना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दिया x plus y plus z उन्नीस है और साथ में x square plus y square plus z square कितना है तो तेरह है, और x y plus x y का वैल्यू जो है ये वाई स्क्वायर के बराबर है, तो आपको निकालना क्या है difference between x and z. तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको। यहां से आपको तीन चीजें दी हैं। सबसे पहली बात x plus y plus z जो है उन्नीस है, x square plus y square plus z square कितना है एक सौ तैंतीस है, एक्स वाई का मान वाई स्क्वायर है, तो आपको बताना है कि वैल्यू क्या होगा, एक्स और वाई के बीच का डिफरेंस क्या होगा। तो सिंपल सी बात, अब यहां से इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। देखिए एक्चुअली ये जो है ना, ये पैटर्न जो है आपके प्रीवियस ईयर का है, और यहां पर क्या वैल्यू सेट किया था एग्जामिनर में ये भी मैं आपको बताऊंगा। पहले बेसिक से कैसे करना है उसको समझिए। अगर आपके पास x plus y plus z है, x square plus y square plus z square है, तो आप x y plus y z plus z x निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? ठीक, इसको निकालने का सिंपल तरीका क्या है, इसका स्क्वायर करेंगे जो कि हो जाएगा 361 माइनस इसको माइनस करेंगे 133 डिवाइडेड बाय टू कर लेंगे तो इससे वैल्यू आ जाएगा। ठीक, तो इसका सब्ट्रैक्ट करने पर कितना आएगा, अगर इसको पांच बना दें, ग्यारह माइनस तीन जाएगा आठ, ठीक है, पैंतीस में से तेरह, मतलब पांच में से तीन गया तो दो, तीन में से एक गया तो यहां पर फिर से दो आ रहा है, इसको बांट देते हैं दो से तो एक सौ चौदह आ रहा है, कितना आ रहा है एक सौ चौदह आ रहा है। ठीक, अब दूसरी बात दी हुई है कि एक्स जेड का मान वाई स्क्वायर है, तो इस एक्स जेड की जगह मैं वाई स्क्वायर लिखूं तो वाई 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 तीनों में से कॉमन बच जाएगा, अंदर क्या बचा तो x plus y plus z बचा, ठीक है, और इज इक्वल टू कितना है एक सौ चौदह है। अब x plus y plus z का मान हमारे पास है जो कि है उन्नीस, उन्नीस जो है इसको छह बार काटेगा, मतलब y का मान कितना है, y का मान है छह, ठीक, y का मान कितना है छह, मतलब देखिए एक्स जेड जो है, एक्स जेड जो है इसका मान है छत्तीस। दूसरी बात हमें यह पता है कि x plus y plus z कितना था, तो x plus y plus z था उन्नीस। अगर मैं y का मान इसमें डाल दूं छह, तो x प्लस वाई कितना होगा, x plus x plus z कितना होगा, x प्लस जेड हो जाएगा तेरह। अब आप खुद बताइए कि x प्लस जेड तेरह है, एक्स जेड का मान कितना है छत्तीस है, तो क्या सेटिस्फाई कर सकता है, तो x का मान यानी कि इनमें से एक का मान चार होगा, दूसरा का मान नौ होगा, क्योंकि चार प्लस नौ तेरह होता है, चार इंटू नौ छत्तीस होता है। तो ये हिट एंड ट्रायल से होगा या क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको लगाना होगा, तो उसमें भी आपको ब्रेक करना ही पड़ता है छत्तीस और तेरह को। बेटर है यहीं से आप देखिए चार प्लस नौ तेरह हो रहा है, चार इंटू नौ जो है छत्तीस हो रहा है, मतलब इन दोनों का डिफरेंस पूछ रहा था, इन दोनों का डिफरेंस पांच आ जाएगा।
क्लियर? अब ये जो है इस डेटा के ऊपर बहुत बार सवाल बना है कि x इक्वल टू क्या है, 6, मतलब कि 4 9 और 13, सॉरी 4 9 और 6 के ऊपर बहुत बार सवाल बना है। 4 प्लस 9 प्लस 6 जो है ये होता है 19, 4 का स्क्वायर प्लस 9 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर 133 होता है, और 4 इंटू नौ प्लस नौ इंटू छः प्लस चार इंटू छः, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके जोड़ोगे तो 114 आता है। इसके ऊपर कई बार सवाल बना है SSC में, इस एग्जाम में, और, अ, आप इसको याद भी रख सकते हैं कि x plus y plus z उन्नीस दे दिया, x square plus y square plus z square one thirty three दे दिया, और x y plus y z plus z x जब 114 दे दिया तो यहां पर डायरेक्टली 4 9 और 6 के ऊपर सवाल बनता है। ठीक, तो इसके ऊपर कई बार SSC में सवाल पूछा है, तो इंपॉर्टेंट पैटर्न है, और साथ में पैटर्न के साथ साथ कुछ वैल्यूज है, इसको भी आप याद रख लीजिए, क्योंकि डायरेक्ट कभी-कभी एग्जाम में यही वैल्यूज पे क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर 21 प्लस सी स्क्वायर है, b प्लस सी का होल स्क्वायर बराबर 32 प्लस ए स्क्वायर है, c प्लस ए का होल स्क्वायर बराबर 28 प्लस बी स्क्वायर है, तो a plus b plus c क्या है। देखिए यहां पर एक्चुअली ये क्वेश्चन को पेन चलाने वाला सवाल नहीं है, आप अगर माइंड से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहां पर मैं अभी एक बार आपको लिख कर बता देता हूं। आपको बस ये देखना है 21 को जोड़ा जाएगा किसमें, 28 में जोड़ा जाएगा और 32 में जोड़ा जाएगा, इन तीनों को जोड़ दीजिए, कितना हो गया, ये हो गया 49 प्लस 31 करोगे तो यहाँ 32 करोगे तो 81 आ रहा है। 81 का स्क्वायर रूट जो है ये 9 आया, यही आपके a plus B plus C का मान है। ठीक, यही आपके a plus B plus C का मान है। इस तरीके से आप इसको माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं। क्यों मैंने ऐसे लिखा, क्योंकि देखिए भाई ये क्या है, a प्लस बी का होल स्क्वायर है, यानी a square plus B square plus two A B का जो वैल्यू है ये है आपका 21 प्लस सी स्क्वायर, इतना ही है, करेक्ट। साथ में दूसरा वाला वैल्यू क्या है, बी प्लस सी का होल स्क्वायर है, तो b square plus c square plus two B C है, इज इक्वल टू कितना दिया है, तो 32 प्लस ए स्क्वायर दिया। एक बार और यहां पर देखेंगे सी प्लस ए का होल स्क्वायर है तो c square plus a square plus two A C है, इज इक्वल टू कितना है, तो 28 प्लस बी स्क्वायर है। यदि मैं तीनों को जोड़ दूं, यदि मैं तीनों इक्वेशंस को जोड़ दूं तो क्या मिलेगा, ए स्क्वायर एक बार यहां पर ए स्क्वायर एक बार कट जाएगा, बी सी स्क्वायर एक बार, सी स्क्वायर एक बार कट जाएगा, बी स्क्वायर एक बार, बी स्क्वायर एक बार कट जाएगा। यहां क्या बचा, तो बचा a square plus b square plus c square, a square plus b square plus c square plus क्या बचा, तो two into A B plus B C plus C A, A B plus B C plus C A, यही बचा। और इसका वैल्यू कितना है, इन तीनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आया वो आया 81 का, इन तीनों को जोड़ने पर कितना आया, 81 का आया वैल्यू। ठीक, तो सिंपल सी बात है, ये जो है a plus B plus C का होल स्क्वायर है और a plus B plus C का जो होल स्क्वायर है इसका मान 81 आया, और 81 क्या है तो 9 का स्क्वायर है, तो यहां पर a plus B plus C का मान जो है वो 9 आ जाएगा। ठीक है, तो इसलिए आप डायरेक्टली इस तरीके से कर सकते हैं। माइंड में जितनी ज्यादा कैलकुलेशन आप algebra का कर सकते हैं ये प्रैक्टिस से डेवलप होगा। ठीक, फॉर्मूलाज आपके माइंड में रहने चाहिए, जो जो यहाँ पर हम पेन चला के लिख रहे हैं वो चीजें आपके माइंड में जितना कैलकुलेट होगी उतना ही ज्यादा आपका स्पीड बढ़ पाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ दिया x plus y plus z उन्नीस, x y plus y z plus z x जो है वो आपका है 114। तो फिर से आपका यहाँ पर जो क्वेश्चन सेट है, एग्जामिनर ने किस पर सेट किया डेटा को, 4, 9 और 6 पर सेट करके रखा है, 4, 9 और 6 पर सेट करके रखा है। तो आप चाहे तो ऐसे इसको डाल के भी सॉल्व कर सकते हैं, बट डायरेक्टली अगर आप यहाँ पर फॉर्मूला से समझना चाहते हैं तो ऐसे समझिए, ये x plus y plus z यानी कि इसका फॉर्मूला आपको लगाना होगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, x plus y plus z, ठीक है, ब्रैकेट में आ जाएगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, यही होता है। इसका स्क्वायर रूट निकालने को कह रहा है, ठीक। तो आपके पास तो सारी चीजें हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको देखिए x plus y plus z उन्नीस दे दिया, x y plus y z plus z x दे दिया एक सौ चौदह, ठीक, तो आपको x plus y plus z नहीं दिया है, तो x plus y plus z निकालना कौन सी बड़ी बात है। तो इसका वैल्यू जब निकालने को कहा गया, इसमें आप देख पा रहे हैं कि यहाँ x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x निकालना है। तो इस फॉर्मूले में आपको x plus y plus z का वैल्यू तो दिया था उन्नीस, और साथ में आपको x y y z z x का वैल्यू भी दिया हुआ है एक सौ चौदह। तो x square plus y square plus z square निकालना कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि हम जानते हैं x square plus y square plus z square जब निकालना है, ये हो जाता है भाई x plus y plus z का होल स्क्वायर जो कि है three sixty one minus twice of इतना, ट्वाइस ऑफ इतना मतलब दो सौ अट्ठाईस, टू ट्वेंटी एट, इसको माइनस कर लीजिए, ठीक है। पांच में से ग्यारह में से आठ गया तो बचा तीन, पांच में से दो गया तो बचा, बचा तीन, तीन में से एक गया तो बचा तेरह, मतलब वन थर्टी थ्री आ रहा है इसका वैल्यू, ठीक। तो ये आपका वैल्यू है वन थर्टी थ्री का, माइनस इसमें से कितना करना है तो एक सौ चौदह, और दोनों को अगर देखा जाए तो उन्नीस मल्टीप्लाइड बाय उन्नीस आ रहा है, और इसका वैल्यू कितना आएगा तो उन्नीस आएगा, क्योंकि इसका स्क्वायर रूट निकालना था, ठीक है। Nineteen is the correct answer. एक यहां तक समझ में आ गई बात है, ठीक है। तो देखिए कुछ चीजें जो हम यहां पर यूज कर रहे हैं, ये वाला जो फॉर्मूला है ये आपको कैसे यूज करना है तो ये आपको समझना होगा कि वैल्यू आपको हमेशा यहां पर जो दिया है x plus y plus z दे दिया, x y plus y z plus z x दे दिया, इस फॉर्मूले में, इसके फॉर्मूले में x plus y plus z भी आता है, x y plus y z plus z x भी आता है, साथ में x square plus y square plus z square भी आता है। तो मैंने आपको बताया है कि अगर x y, x plus y plus z, x y plus y z plus z x और x square plus y square plus z square में कोई भी तीन में से दो वैल्यूज दिया है, तीसरा कैसे निकालना है वो हमने सीखा है। तो देखिए इस फॉर्मूले को हम यहाँ यूज कर रहे हैं, a square plus b square plus c square नहीं दिया था तो हमने क्या किया, a plus b plus c का होल स्क्वायर कर दिया, माइनस टू इंटू इतना किया तो हमारा a square plus b square plus c square का वैल्यू आ गया वहां पे, ठीक। अब देखिए एक आखिरी सवाल और देखते हैं इस वीडियो में, ठीक। क्या निकालना है, A B plus B C plus C A आठ दिया, a square plus b square plus c square दिया हुआ है बीस। आपको निकालना है half into a plus b plus c into a minus b whole square plus b minus c whole square plus c minus a whole square. अब देखिए इस फॉर्मूले को देखते साथ समझ में आता है कि यह है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला, जिसके दो फॉर्मूले, जिसमें से सेकेंड फॉर्मूला आपको दिया है। लेकिन देखिए ये वाला फॉर्मूला वहां आपको यूज करना है जब नंबर बड़े-बड़े हैं, उनके बीच का डिफरेंस छोटा-छोटा है। जब यहां पर आपको A B plus B, A B plus B C plus C A का वैल्यू दिया है, A square plus B square plus C square का वैल्यू दिया है, तो वहां आप इस फॉर्मूले को यूज करने से बचिए। आप जानते हैं इसका मान, इस पूरे का मान यह भी होता है A plus B plus C, और जो बचा हुआ वैल्यू है हाफ और ये वाला वैल्यू उसके जगह लिख सकते हैं A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं? ठीक। अब इसमें से आपके पास A B plus B C plus C A का वैल्यू है, इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है, और A square plus B square plus C square का भी वैल्यू दिया हुआ है। तो यहां से A plus B plus C का मान निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। A plus B plus C क्या होता है, A square plus B square plus C square, जो कि बीस है, प्लस टू इंटू इतना कर लीजिए, टू इंटू इतना कर लीजिए, मतलब सोलह, इसका स्क्वायर रूट निकाल लेते हैं, मतलब छह आ जाएगा। मतलब इसका मान आपने निकाल लिया, ये है छह। इसका मान A square plus B square plus C square का मान है twenty, minus A B plus B C plus C A का वैल्यू है आठ, तो इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, छह मल्टीप्लाइड बाय बारह आ रहा है, यानी सेवेंटी टू जो है सवालों का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर? चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। ठीक, तो इस Part 2 वीडियो में हमने बहुत सारे नए नए फॉर्मूलेज देखे जो कि हमने पार्ट 1 में नहीं कवर किया था। ठीक है, अब इसके नेक्स्ट पार्ट में कुछ और अलग-अलग फॉर्मूलेज हमें देखने हैं, ठीक है, algebra से रिलेटेड, तो इसको हम कंटिन्यू करेंगे पार्ट 3 वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया है तो इस, अ, वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपके लिए यहां पर जो free of cost content best quality के साथ चल रहा है। ठीक है, जितने लोगों ने सारे वीडियोस देखे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर कोई भी चीज मैं छोड़ नहीं रहा हूं, सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। शॉर्ट ट्रिक के साथ साथ आपको डिटेल में भी सॉल्यूशन सारी बताई जा रही है, क्योंकि अगर कहीं भी शॉर्ट ट्रिक के अलावा कोई ऐसा सवाल आ जाए जो आपको ट्रिक से ना बने, वो भी आपसे बन जाएगा। इस तरीके से मैंने सारे लेक्चर्स डिजाइन किए। तो इसी तरीके से बेहतर क्वालिटी कंटेंट के साथ आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम और अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करें। चलिए इन कुछ बातों के साथ इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूँ। पार्ट 3 वीडियो के साथ मिलेंगे algebra के नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। इस वीडियो में इतना ही।